स्वागत है आपका Vidyamandir Classes के Live Webinar में। मेरा नाम मोहित सैनी है और मैं आपका Solid State टॉपिक का सेशन लेने वाला हूँ, ठीक है। तो Solid State टॉपिक की अगर बात करें तो JEE Mains 2019 में इससे 11 क्वेश्चन पूछे गए थे दोनों अटेम्प्ट्स को मिला के, और JEE Main 2020 में जनवरी का जो अटैम्प्ट हुआ था उसमें इसके दो क्वेश्चंस पूछे गए थे, ठीक है। तो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से ये टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है। जो JEE Mains के अंदर इसके क्वेश्चंस आते हैं वो बेसिक से रिलेटेड होते हैं, ठीक है, उसमें बहुत बेसिक बेसिक बातें पूछी जाती है। तो आज हम उनका ही डिस्कशन करेंगे स्टार्टिंग से, और फिर उनके जो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन हैं उनको अटेम्प्ट करेंगे। सबसे पहले बात करते हैं Solid State में। तो सॉलिड में कोई भी, कोई भी, अ, एलिमेंट या कंपाउंड Solid State में कब रहना चाहता है, तब उसके केस में intermolecular forces of attraction thermal energy के कंपैरिजन में बहुत ज़्यादा होती है। तो जब intermolecular forces of attraction particles के बीच में जो अट्रैक्शन फोर्सेज हैं वो बहुत ज़्यादा होंगी थर्मल एनर्जी के कंपैरिजन में, तो पार्टिकल कौन सी स्टेट को अडॉप्ट कर लेता है, Solid State को। तो अगर थर्मल एनर्जी की बात करी जाए, थर्मल एनर्जी की बात करी जाए तो थर्मल एनर्जी क्या होती है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टेम्परेचर होती है। तो जैसे जैसे आप टेम्परेचर को बढ़ाते रहोगे, जैसे जैसे आप टेम्परेचर को बढ़ाओगे तो आपके पास थर्मल एनर्जी बढ़ती रहेगी। तो हाई टेम्परेचर पे जाओगे तो आपके पास थर्मल एनर्जी की वैल्यू बहुत ज़्यादा हो जाती है, तो उस केस में हमारे पास पार्टिकल Solid State में नहीं रह पाता है, वो लिक्विड स्टेट या गैसियस स्टेट को अडोप्ट कर लेता है। तो अगर मेरे को किसी पार्टिकल को Solid State में रखना है तो हमें ध्यान रखना पड़ेगा कि low temperature is favourable, low temperature is favourable for solid state. अगर कोई पार्टिकल Solid State में रहना चाहता है तो उसके लिए लो टेम्परेचर फेवरेबल है। हाई टेम्परेचर पे थर्मल एनर्जी बहुत ज़्यादा हो जाती है, तो उस केस में thermal energy intermolecular forces of attraction से ज़्यादा हो जाएगी, तो पार्टिकल Solid State में नहीं रह पाएगा। उसके बाद बात करते हैं कुछ बेसिक्स कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ solids की। तो ये सब कैरेक्टरिस्टिक्स हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, जानते हैं। solids रिजिड होते हैं, उनकी डेफिनेट शेप होती है, इनकम्प्रेसिबल होते हैं solids, क्रिस्टलाइन अपीयरेंस होती है, डेफिनेट पैटर्न एंगल्स का होता है, ठीक है, हाई डेंसिटी होती है, solids फ्लो नहीं कर पाते हैं, ठीक है। ये सब बेसिक बेसिक बातें आप ऑलरेडी पढ़ चुके हो, ठीक है। ये solids की कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स थी। अब हम बात करते हैं क्लासिफिकेशन ऑफ solids. तो जो मैं क्लासिफिकेशन ऑफ solids के बारे में बात कर रहा हूँ वो क्लासिफिकेशन है on the basis of, on the basis of arrangement of particles. जो क्लासिफिकेशन ऑफ सॉलिड है वो इस बेसिस पे है, अरेंजमेंट ऑफ पार्टिकल्स के बेसिस पे। अब पार्टिकल्स का अरेंजमेंट किस तरीके से है सॉलिड के अंदर, उसके बेसिस पे दो तरीके से हम solids को डिफाइन कर देते हैं। एक हो गया हमारे पास क्रिस्टलाइन solids, दूसरे हो गए हमारे पास अमोर्फस solids. जो क्रिस्टलाइन solids होते हैं उनके अंदर हमारे पास रेगुलर अरेंजमेंट ऑफ पार्टिकल्स होती है, ठीक है। पार्टिकल्स की रेगुलर अरेंजमेंट होती है और लॉन्ग रेंज ऑर्डर होता है, मतलब एक जो अरेंजमेंट है वो काफ़ी दूर तक चलती है, समझ रहे हो आप। एक पर्टिकुलर अरेंजमेंट काफ़ी दूर तक चलती रहती है, मतलब उसमें पार्टिकल्स के बीच में जो अट्रैक्टिव फोर्सेज है वो काफ़ी सिमिलर रहते हैं।
जैसे ये हमारे पास एक क्रिस्टलाइन सॉलिड का एग्जांपल है, ठीक है। ये क्रिस्टलाइन सॉलिड मैंने बनाया हुआ है। तो क्रिस्टलाइन सॉलिड में आप देखिए कि पार्टिकल्स का जो अरेंजमेंट है वो रेगुलर अरेंजमेंट है, ठीक है। एक जैसे पार्टिकल्स एक ही तरीके की फोर्सेस के थ्रू ऑपरेट हो रहे हैं। लेकिन अगर मैं अमोर्फस की बात करूँ, अमोर्फस की बात करूँ तो पार्टिकल्स देखो, पार्टिकल्स देखो रेगुलर अरेंजमेंट में नहीं है, पार्टिकल्स रेगुलर अरेंजमेंट में नहीं है, ठीक है। तो रेगुलर अरेंजमेंट मतलब क्रिस्टलाइन सॉलिड, इरेगुलर अरेंजमेंट मतलब अमोर्फस सॉलिड। तो इसका मतलब आप ऐसे समझ सकते हैं जो ट्रू solids की कैटेगरी होती है वो क्रिस्टलाइन सॉलिड होते हैं, ठीक है। जो क्रिस्टलाइन सॉलिड होते हैं वो ट्रू solids होते हैं, ठीक है। क्रिस्टलाइन solids में काफ़ी सही सही बातें ये हैं कि इनका मेल्टिंग पॉइंट शार्प होगा, इनकी करेक्टरिस्टिक हीट ऑफ फ्यूजन होगी, इनके अंदर रेगुलरिटी रहेगी, ठीक है। ये हार्ड होंगे और रिजिड होंगे, ठीक है। क्रिस्टलाइन वाले हार्ड और रिजिड होंगे। लेकिन अगर कंपैरेटिवली मैं एमोर्फस की बात करूं तो वो क्या होंगे, इनके कंपैरिजन में वो सॉफ्ट होंगे, उनके कंपैरिजन में वो सॉफ्ट होंगे, ठीक है। तो जो सॉफ्ट जो solids होते हैं वो हमारे पास एमोर्फस वाली कैटेगरी में आ गए, जैसे रबर हो गया, जैसे प्लास्टिक हो गया। तो ये रबर और प्लास्टिक ये कौन से solids के एग्जाम्पल हो गए, अमोर्फस सॉलिड के एग्जाम्पल हो गए, ठीक है। तो अभी हमें यही ध्यान रखना था कि क्रिस्टलाइन जिनके अंदर अरेंजमेंट अच्छा हो, अमोर्फस जिनके अंदर अरेंजमेंट उतना अच्छा नहीं हो, ठीक है। अमोर्फस वाले सॉफ्ट, क्रिस्टलाइन वाले हार्ड, ठीक है। ये बेसिक बेसिक बात थी। अब अमोर्फस के हमने एग्जाम्पल रबर, ग्लास और प्लास्टिक यहाँ पे लिखे हुए हैं, ठीक है। क्रिस्टलाइन के एग्जाम्पल्स की मैं बात कर लेता हूँ। अब क्रिस्टलाइन solids को भी अलग अलग पार्ट्स में डिवाइड करा गया है। क्रिस्टलाइन solids को किस वजह से, किस तरीके से डिवाइड किया गया है, तो आप ये देख सकते हैं on the basis of force of attraction, कि पार्टिकल्स के बीच में किस तरीके का फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है, पार्टिकल्स के बीच में किस तरीके का फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है, उसके बेसिस पे हम लोगों ने क्रिस्टलाइन solids को भी अलग अलग पार्ट्स में डिवाइड किया गया। तो उसके अंदर बात कर लेते हैं डिफरेंट पार्ट्स की। तो देखिए क्रिस्टलाइन के अंदर हमारे पास एक होता है आयनिक solids. आयनिक solids वो वाले सॉलिड होते हैं जिनके अंदर आयनिक बॉन्ड हो, ठीक है, जो आयनिक बॉन्ड की वजह से सॉलिड बने, जैसे NaCl हो गया तो Na प्लस और Cl माइनस के बीच में इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स ऑफ अट्रैक्शन या आयनिक बॉन्ड था, तो उसकी वजह से क्या हो गया, वो Solid state में आ गया। तो एक तो हो गए हमारे पास क्रिस्टलाइन का एग्जाम्पल आयनिक, ठीक है। कोवलेंट वालों में जिनके अंदर कोवलेंट फोर्सेज ऑफ अट्रैक्शन मतलब शेयर्ड पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन की वजह से जो सॉलिड हुए हो, इसके अंदर क्या आता है, इसके अंदर जनरली कार्बन फैमिली वाले एलिमेंट्स आते हैं, जैसे हमारे पास हो गया ग्रेफाइट, जैसे हो गया हमारे पास डायमंड, जैसे हो गया सिलिकॉन का क्रिस्टल, जैसे हो गया सिलिकॉन कार्बाइड। तो ये सब किस वजह से सॉलिड हुए, ये सब कोवलेंट बॉन्ड की वजह से सॉलिड हुए। तीसरे आते हैं हमारे पास मेटालिक। मेटालिक मेटल्स के अंदर जो मेटालिक बॉन्ड होता है मेटल्स के अंदर होता है, जैसे आयरन हो गया, एलोएज हो गए, तो वो सब Solid state में किस वजह से गए, क्योंकि उनके अंदर क्या था, मेटालिक बॉन्ड था। और लास्ट आता है हमारे पास मोलिकुलर सॉलिड, ठीक है। लास्ट हमारे पास आता है मोलिकुलर solids. तो मोलिकुलर solids में क्या होते हैं, जो वीक फोर्सेस की वजह से, वीक फोर्सेस की वजह से, जो कंपैरेटिवली आयनिक, कोवलेंट और मेटालिक से वीक फोर्स है, उनकी वजह से जो Solid state में गए वो मोलिकुलर solids की कैटेगरी में आते हैं। तो मोलिकुलर solids में कौन कौन सी फोर्सेज, वीक फोर्सेज, जैसे जो एच बॉन्डिंग की वजह से सॉलिड बना, जैसे H two O solid, H two ice, ice की जो बात करेंगे तो आइस किस वजह से सॉलिड बना है, क्योंकि पानी के मोलिक्यूल्स के बीच में हाइड्रोजन बॉन्डिंग थी। दूसरा जो डाइपोल इंटरेक्शन की वजह से सॉलिड बने, जैसे SO2 solid की बात कर लो, HCl solid की बात कर लो, SO2 एक डाइपोल है, दूसरे डाइपोल के साथ डाइपोल डाइपोल इंटरेक्शन कर लेगा उस वजह से अगर वो Solid State में आ जाता है तो उसको कैसा सॉलिड कहेंगे, डाइपोल इंटरेक्शन की वजह से बनने वाला मॉलिक्यूलर सॉलिड, ठीक है। और ऐसे एक डिस्पर्जन, डिस्पर्जन का मतलब इंस्टेंटेनियस डाइपोल इंड्यूस्ड डाइपोल से जो सॉलिड बने, मतलब जो डाइपोल नहीं था, ठीक है, इंड्यूस होने की वजह से बना। जैसे आई टू, आई टू का डाइपोल मोमेंट क्या होता है, जीरो। ऐसे ही C O two, carbon dioxide solid state में बात करें तो वो भी, उसका भी डाइपोल मोमेंट क्या होता है, जीरो। तो वो किस वजह से, डिस्पर्जन फोर्सेज की वजह से सॉलिड बने होंगे, ठीक है। तो हमारे पास मॉलिक्यूलर solids के भी तीन अलग-अलग टाइप के एग्जाम्पल है, वो डिपेंड करता है कि उनमें कौन सा वीक फोर्स ऑपरेट हो रहा है। अगर उसमें हाइड्रोजन बॉन्डिंग हो रहा है या फिर डाइपोल इंटरेक्शन हो रहा है या फिर डिस्पर्जन हो रहा है। ये किस बेसिस पे थे क्रिस्टलाइन सॉलिड के एग्जाम्पल, ये थे on the basis of force of attraction between them, ठीक है। तो अब ये जो क्रिस्टलाइन में डिफरेंट टाइप्स के हमने पढ़े, आयनिक, कोवलेंट, मेटालिक, मॉलिक्यूलर, इनके सबके एग्जाम्पल वो सब क्रिस्टलाइन के ही एग्जाम्पल हैं। इसलिए मैंने आपको बोला कि ऊपर केवल अमोर्फस के एग्जाम्पल याद रखो, यहाँ पे क्रिस्टलाइन वाले एग्जाम्पल आपको ऑटोमेटिकली समझ में आ जाएंगे। इस पे बेस्ड जो क्वेश्चन है जो हमारे पास 2013 में पूछा गया था जेई के अंदर, वो क्या क्वेश्चन है, which of the following exist as covalent crystal in the solid state. तो देखते ही आपको समझ में आना चाहिए, मैंने बताया कि जो कार्बन फैमिली वाले एलिमेंट्स होते हैं वो जनरली कोवलेंट बॉन्ड की वजह से सॉलिड होते हैं, ठीक है। जैसे हमने बताया डायमंड हो गया, ग्रेफाइट हो गया, सिलिकॉन का क्रिस्टल हो गया, सिलिकॉन कार्बाइड हो गया, ठीक है। तो इसके लिए हमारे पास जो आंसर मैच कर जाएगा, हमारा जो आंसर मैच कर जाएगा वो क्या हो जाएगा, सिलिकॉन। बाकी जो दे रखा है आयोडीन दे रखा है, बाकी जो आयोडीन अगर Solid State में जा रहा है या सल्फर जा रहा है या फिर फॉस्फोरस जा रहा है, जो बाकी एग्जाम्पल हैं वो उनके बीच में कोई कोवलेंट इंटरेक्शन की वजह से सॉलिड नहीं होंगे, वो किसकी वजह से होंगे, मॉलिक्यूलर इंटरेक्शंस की वजह से, मतलब जो अभी हमने ऊपर डिस्कस करा था मॉलिक्यूलर solids की वजह से, ठीक है, और उसमें भी डिस्पर्जन वाले टाइप की वजह से, ठीक है। तो अगर इनके बारे में अगर कभी पूछ लेता है तो वो मॉलिक्यूलर solids की कैटेगरी में आएंगे, लेकिन हमारे पास जो सिलिकॉन है, कार्बन फैमिली का एलिमेंट है, वो किस वजह से आएगा हमारे पास, कोवलेंट इंटरेक्शंस की वजह से सॉलिड बना होगा। नेक्स्ट जो अभी 2020 का लेटेस्ट जो हमारे पास क्वेश्चन पूछा गया उसमें क्या कह रहा है, एक कंपाउंड एक्स है जो मेल्ट करता है लो टेम्परेचर पे और बैड कंडक्टर है इलेक्ट्रिसिटी का लिक्विड और Solid State में। तो इससे पहले एक बात ये समझ सकते हैं कि यहाँ पे हम, आ, मेल्टिंग और बॉइलिंग पॉइंट के बारे में भी बात कर लेते हैं। तो देखिए हमारे पास जो कोवलेंट और आयनिक वाले होते हैं उनके बीच में फोर्सेज ऑफ अट्रैक्शन बहुत स्ट्रॉन्ग होते हैं, मतलब इनका जो मेल्टिंग पॉइंट की वैल्यू होती है बहुत ज़्यादा होती है, ठीक है। ये हाई मेल्टिंग वाले होते हैं, ठीक है, हाई मेल्टिंग पॉइंट होता है इनका, high melting point, high melting point, high melting point वाले होते हैं, ठीक है। तो यहाँ से आप इस बात का केवल आंसर दे दोगे कि यहाँ पे हमारे पास सिलिकॉन कार्बाइड, सिलिकॉन कार्बाइड और जिंक सल्फाइड, ये, ये तो हमारे पास हो गया कोवलेंट वाली कैटेगरी का, जेड एन एस हो गया हमारे पास आयनिक वाली कैटेगरी का। तो इनका तो जो मेल्टिंग पॉइंट रहा होगा, इनका जो मेल्टिंग पॉइंट रहा होगा वो काफ़ी ज़्यादा रहा होगा।
बॉइलिंग इनका जो मेल्टिंग पॉइंट काफ़ी हाई रहा होगा, ठीक है। मरकरी, मरकरी क्या है, मेटल है, और आपको पता है मेटल्स क्या होते हैं, मेटल्स तो गुड कंडक्टर होते हैं। मेटल्स क्या होते हैं, इलेक्ट्रिसिटी के गुड कंडक्टर होते हैं। तो अब हमारे पास देखिए सिलिकॉन कार्बाइड इसका आंसर नहीं हो सकता, क्यों, क्योंकि उसने क्या कहा है कि लो टेम्परेचर पे मेल्ट कर जाता है। जिंक सल्फाइड उसका आंसर नहीं हो सकता, क्योंकि जिंक सल्फाइड क्यों नहीं हो सकता, क्योंकि उसने कहा है कि वो लो टेम्परेचर पे मेल्ट कर जाता है, लेकिन इनका तो मेल्टिंग पॉइंट बहुत हाई होता है। मरकरी इसका आंसर हो नहीं सकता, क्योंकि मरकरी क्या है, गुड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी के में आएगा, ठीक है। तो हमारे पास क्या बच गया, कैल-, अ, कार्बन टेट्राक्लोराइड सी सी एल फोर बच गया, ठीक है। सी सी एल फोर इन सब कंडीशंस को सेटिस्फाई कर दे रहा है, तो हमारे पास क्या आंसर हो जाएगा, ए आंसर हो जाएगा। तो इस वाले पार्ट में हमने पढ़ा कि, अ, types of solids on the basis of arrangement, उसके बाद crystalline on the basis of forces of attraction. उसमें भी मोलिकुलर में तीन थे, हाइड्रोजन बॉन्डिंग, डाइपोल इंटरेक्शंस और डिस्पर्जन के इंटरेक्शंस के बारे में। नेक्स्ट जो हमारा टॉपिक है उस टॉपिक में हम बात करेंगे क्यूबिक सिस्टम की, ठीक है। वैसे तो हमारे पास थ्री डी में सेवन टाइप्स के क्रिस्टल सिस्टम होते हैं, आपने पढ़ा होगा, triclinic, monoclinic, orthorhombic, tetragonal, hexagonal, cubic, rhombohedral, ठीक है। Seven different types of crystal system होते हैं थ्री डी के अंदर। लेकिन उसके अंदर जो हमारे काम का है, जो हमें स्टडी करना है, जो हमारे कोर्स का हिस्सा है, वो है मेनली क्यूबिक क्रिस्टल सिस्टम और हेक्सागोनल क्लोज पैक भी, ठीक है। तो क्यूबिक क्रिस्टल सिस्टम, तो सबसे पहले एक क्यूब के बारे में बात कर लेते हैं। तो बहुत बेसिक बेसिक बातें यहाँ पे मैंने लिख दी हैं ताकि आप देख पाओ। तो कोई भी क्यूब है उसके अंदर हमारे पास क्या होंगे, साइड्स सारी सेम होती हैं, एंगल्स नाइन्टी के होते हैं। क्यूब के अंदर एक सेंटर होते हैं, आठ कॉर्नर होते हैं, छः फेस होते हैं, बारह एजेस होती हैं। अगर मैं, अ, किसी भी क्यूब के बारे में बात करूँ तो उसके केस में हमारे पास जो फेस डायगोनल होगा, एक जो फेस डायगोनल होगा उसकी जो फेस डायगोनल होगा उसकी जो लेंथ निकल के आएगी वो कितनी आएगी, रूट टू है। और जो बॉडी डायगोनल होगा वो कितना होगा, रूट थ्री है। बॉडी डायगोनल जो बॉडी के सेंटर से पास हो, ठीक है। तो फेस कितने होते हैं, छः फेस होते हैं। फेस डायगोनल की लेंथ कितनी होगी, रूट टू है। पाइथागोरस थ्योरम से निकाल सकते हो बेसिक से। ऐसे ही बॉडी डायगोनल की लेंथ कितनी होगी, रूट थ्री है, वो भी आप पाइथागोरस थ्योरम का यूज करके निकाल सकते हो, ठीक है, वो होगा रूट थ्री। एक क्यूब की बात करें तो उसके अंदर हमारे पास बॉडी डायगोनल कितने हो जाएंगे, चार बॉडी डायगोनल हो जाएंगे, ठीक है। बॉडी के सेंटर से पास करने वाले चार बॉडी डायगोनल होते हैं। क्यूब के अंदर हमारे पास तीन types of Bravais lattice exist करते हैं, मतलब तीन तरीके की पार्टिकल्स की अरेंजमेंट मेनली पाई जाती है, ठीक है। एक होता है सिंपल क्यूबिक, एक होता है सिंपल क्यूबिक जिसके अंदर हमारे पास पार्टिकल्स की जो अरेंजमेंट है, जिसके अंदर जो हमारे पास पार्टिकल्स होंगे केवल और केवल कहाँ होंगे, कॉर्नर्स पे। एक होगा हमारे पास बॉडी सेंटर क्यूबिक, नाम में बॉडी सेंटर आ रहा है मतलब कॉर्नर पे तो होंगे ही, साथ में बॉडी के सेंटर पे भी पार्टिकल होगा। और ऐसे ही आता है फेस सेंटर क्यूबिक, उसके नाम में फेस सेंटर आया मतलब कॉर्नर्स पे तो एलिमेंट्स होंगे ही, उसके साथ साथ कहाँ भी होंगे, फेस के सेंटर्स पे भी एलिमेंट होंगे, ठीक है। ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है, ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है कि हमारे पास हमारे पास कंट्रीब्यूशन कितना होता है। तो हमारे पास कभी भी क्यूब के बारे में बात करो तो कॉर्नर पे रखे हुए एटम का कंट्रीब्यूशन वन बाई एट होता है, क्योंकि एक जो कॉर्नर होता है वो आठ क्यूब में अपना कंट्रीब्यूशन दिखाता है, ठीक है। तो एक क्यूब में उसका कंट्रीब्यूशन कितना हो गया, वन बाई एट। ऐसे ही बॉडी के सेंटर वाला तो पूरा का पूरा बॉडी के अंदर है, उसका कंट्रीब्यूशन वन। फेस से सेंटर वाला उसका कंट्रीब्यूशन वन बाई टू, क्योंकि फेस मतलब दीवारें, एक दीवार दो कमरों में कॉमन रहती है तो एक कमरे में उसका कंट्रीब्यूशन एक बटा दो हो गया ना। ऐसे ही एज पे रहने वाला एटम वन बाई फोर कंट्रीब्यूट करता है एक यूनिट सेल में, ठीक है, क्योंकि वो चार सेल के अंदर शेयर्ड रहता है। तो कोने वाला आठ में शेयर्ड रहता है तो एक में उसका contribution one by eight, body centre वाला पूरा का पूरा अंदर ही रहता है तो उसका कंट्रीब्यूशन वन, फेस सेंटर वाला दो में कंट्रीब्यूट करता है तो उसका एक में कंट्रीब्यूशन वन बाई टू, ऐसे ही एज वाला चार में कंट्रीब्यूट करता है तो उसका एक में कंट्रीब्यूशन वन बाई फोर। तो ये इंपॉर्टेंट चीज़ है, इसी का ध्यान रखना आपको, ठीक है, इसके बेसिस पे भी क्वेश्चन पूछा हुआ है। सबसे पहले बात करते हैं क्यूब की, सिंपल क्यूब की। सिंपल क्यूब के लैटिस पॉइंट्स। तो सिंपल क्यूब में क्या होता है, पार्टिकल्स केवल कहाँ होते हैं, कॉर्नर्स में। तो कॉर्नर्स में कॉर्नर हो गए आठ, हर का कंट्रीब्यूशन कितना हो गया वन बाई एट, तो हो गया कितना, इफेक्टिव नंबर ऑफ पार्टिकल कितना आ गया वन, ठीक है। इंपॉर्टेंट चीज ये है कि आपको ये निकालना है कि भाई ए और आर के बीच में क्या रिलेशन है। ए हो गया एज लेंथ, आर हो गया रेडियस ऑफ एटम। तो देखिए ये सब जो है ये हमें सिर्फ समझने के लिए डायग्राम से, जैसे यहाँ कोने पे एटम होते हैं, जैसे एक कोने पे एटम दिखा रखा है आपको, सब कोने पे एटम दिखा रखा है, ठीक है। ये एक फेस की फोटो बना रखी है, एक फेस की फोटो बना रखी है, लेकिन एक्चुअल में जब आप डायग्राम देखेंगे तो अगर उसका एक्चुअल डायग्राम देखेंगे एक फेस का, तो एक फेस का एक्चुअल डायग्राम यहाँ पे गिवन है। देखो ये एक फेस है, ये भी एक फेस है। तो इस फेस में आपको एक बात समझ में आएगी कि ये जो रेडियस है, ये जो रेडियस है, इन दोनों रेडियस से मिला के एक एज लेंथ बन जा रही है। मतलब पता है क्या कह रहा है, अगर यही फेस को मैं ऐसे समझूं, ये वाला फेस, यही वाला फेस, तो ये वाला एटम, ये वाला एटम आपस में टच कर रहे थे, लेकिन ये मैंने सिंप्लीफाई करने के लिए ऐसे दिखाया हुआ आपको, ठीक है। ये दोनों एटम आपस में टच कर रहे हैं, ये दोनों आपस में टच कर रहे हैं, तो ये एज लेंथ ए थी, ये एज लेंथ ए थी, तो यहाँ से आपको ए और आर का क्या रिलेशन मिल जाएगा, A equal to two R. तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि यहाँ पे ए और आर में क्या रिलेशन होता है, ठीक है। तो इफेक्टिव नंबर ऑफ एटम निकाल लिया हमने, वन आ गया, और ए और आर में रिलेशन क्या आ गया, A equals to two R. उसके बाद अगर हम बात करते हैं पैकिंग फ्रैक्शन की, तो पैकिंग फ्रैक्शन का मतलब होता है कि कितना वॉल्यूम एटम्स ने ऑक्यूपाई किया हुआ है डिवाइडेड बाय टोटल वॉल्यूम। तो स्क्रीन पे भी देख सकते हैं आप ना। तो आप क्या करेंगे, ऑक्यूपाइड वॉल्यूम, ऑक्यूपाइड कौन कर रहा है वॉल्यूम को, एटम। तो एक एटम है हमारे पास इफेक्टिवली, तो एक एटम का वॉल्यूम कितना हो गया, one into four by three pi R cube, और divided by total volume of cube कितना हो गया वो ए क्यूब। ए और आर का रिलेशन हमने ऑलरेडी रख ही लिया है, तो उसको यहाँ पे चिपकाया, यहाँ से आपके पास क्या आ जाएगा, packing fraction zero point five two four, और उसको हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर देंगे तो पैकिंग एफिशिएंसी आ जाएगी, जो कि कितनी हो जाएगी फिफ्टी टू पॉइंट फोर परसेंट। तो मेन इंपॉर्टेंट बात यह है, इफेक्टिव नंबर ऑफ एटम कितने हुए, ए और आर में क्या रिलेशन हुआ, और पैकिंग फ्रैक्शन आप कैलकुलेट आसानी से कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट जो हमारे पास इंपॉर्टेंट बात होती है वो होती है कोऑर्डिनेशन नंबर। क्या होती है? Coordination number. कोऑर्डिनेशन नंबर का मतलब होता है कि इसके कितने नियरेस्ट नेबर है, कितने इसके नियरेस्ट नेबर है। तो अगर मान लीजिए मैं इस एटम की बात करूं तो मैंने आपको बताया कि एडजेसेंट कॉर्नर वाले एटम एक दूसरे को टच करते हैं। जैसे ये दोनों कोने एक दूसरे के एडजेसेंट थे, ये जो मैंने ग्रीन से स्पेसिफाई करें ये दोनों कोने एक दूसरे के एडजेसेंट कोने थे जो ए दूरी पे एक दूसरे से थे। तो ए दूरी पे लाई करने वाले एटम्स आपस में टच करते हैं सिंपल क्यूब में। तो यहाँ पे भी देखते हैं, अगर इस वाले पॉइंट की मैं बात कर रहा हूँ, ये जो मैंने एटम्स यहाँ पे स्पेसिफाई कर रखा है ये रेड कलर में, इसकी बात करता हूँ तो देखो इससे ये वाले एटम, यहाँ पे अगर कोई एटम होगा उसकी भी दूरी ए होगी, यहाँ पे कोई एटम होगा, यहाँ पे कोई एटम होगा तो उसकी दूरी भी कितनी होगी, ए होगी। तो ये दूरी भी ए थी, ये दूरी भी ए है, दोनों दूरी ए हो गई, ये दूरी भी क्या हो गई, ए हो गई। तो आपको क्या दिख रहा है कि भाई इससे ए दूरी पर लाई करने वाले एटम्स इसको टच कर रहे हैं, तो आपको तीन एटम तो दिख गए होंगे। तो देखो एक एटम हमें दिखा यहाँ पे, एक एटम हमें दिखा यहाँ पे ए दूरी पे, इस वाले एटम को देखा तो मैंने एक एटम यहाँ पे दिखा ए दूरी पे, और एक एटम हमें यहाँ पे दिखा ए दूरी पे, तीन एटम से एक क्यूब में दिख गए। तो एक बात आपको समझ के चलनी है कि हमेशा क्या होता है, सिमेट्रिकल सिस्टम होते हैं। तो जितना आपको, अगर आप इसको एक्स एक्सिस मान लें, इस वाले एक्सिस को वाई एक्सिस मान लें, इस वाले एक्सिस को जेड एक्सिस मान लें, तो जितनी दूरी पे आपको प्लस एक्स पे आपको एटम दिखा होगा उतनी दूरी पे आपको माइनस एक्स पे भी एटम दिखना चाहिए। जितना पे प्लस वाई पे दिखेगा उतने पे माइनस वाई पे भी दिखना चाहिए, और जितने पे प्लस जेड में दिखेगा उतने पे माइनस जेड पे भी दिखना चाहिए। तो तीन एटम्स तो आपको ये दिख गए थे, ऐसे ही एक इधर की तरफ होगा, एक इधर की तरफ होगा, एक इधर की तरफ होगा, वो दूसरे क्यूब में होंगे, ठीक है, लेकिन होंगे इससे ए दूरी पे। और अगर इससे ए दूरी पे हैं, इससे ए दूरी पे लाई करने वाले एटम्स क्या होते हैं, इसके कोऑर्डिनेशन नंबर। तो हमारे पास सिंपल क्यूब का कोऑर्डिनेशन नंबर क्या हो जाएगा, छः हो जाएगा, ठीक है। तो हमारे पास ध्यान रखना है कि सिंपल क्यूब का कोऑर्डिनेशन नंबर क्या होता है, छः, मतलब एक एटम छः एटम्स के टच में रहता है, ठीक है। तीन तो आपको क्यूब में दिख गए, और तीन उन जो तीन आपको दिख रहे हैं उनको आप प्लस एक्स प्लस वाई और प्लस जेड मान लीजिए। इसी तरीके से माइनस एक्स माइनस वाई और माइनस जेड पे भी एटम आपको दिखेंगे। इसीलिए एक बात आप नोट करिएगा कि आपको कोऑर्डिनेशन नंबर जो भी आता है हमेशा इवन नंबर आता है, क्योंकि अगर प्लस एक्स पे है तो माइनस एक्स पे भी होगा, प्लस वाई पे है तो माइनस वाई पे भी होगा, प्लस जेड पे है तो माइनस जेड पे भी होगा। इसीलिए कैसा नंबर आएगा, इवन नंबर आएगा। एक और बात मैं यहाँ पे बता देता हूँ कि जो ए दूरी पे लाई कर रहे थे, ए दूरी पे लाई कर रहे थे वो इसके क्या थे, नियरेस्ट नेबर थे। ये क्या था इसका, nearest neighbour, nearest neighbour, nearest neighbour जिसको एन एन लिख सकते हैं। नियरेस्ट नेबर को क्या लिख सकते हैं, एन एन। ये जो रूट टू ए पे लाई कर रहा था, ए वाला तो इसका नियरेस्ट हो गया, आपके घर के साथ वाला घर आपका नियरेस्ट नेबर हो गया, उस घर को छोड़ के अगले वाला घर नेक्स्ट नियरेस्ट, तो इसका जो नेक्स्ट नियरेस्ट नेबर होगा, इसका जो नेक्स्ट नियरेस्ट नेबर होगा वो कितनी दूरी पे लाई करेगा, रूट टू ए पे, ठीक है, नेबर। और अगर इसका उससे भी नेक्स्ट की बात करूं, नेक्स्ट टू नेक्स्ट, नियरेस्ट नेबर, तो वो आपके पास रूट थ्री ए लाई पे करेगा, ठीक है, रूट थ्री ए डिस्टेंस पे। ये मैं आपको याद करा दूंगा कितने होते हैं, इसके बारे में चिंता नहीं करनी, सिर्फ अभी नियरेस्ट नेबर के बारे में ध्यान रखना है, जो कि छः आए। प्लस एक्स पे मिला तो माइनस एक्स पे, प्लस वाई पे मिला तो माइनस वाई पे, प्लस जेड पे मिला तो माइनस जेड पे, ठीक है। ये सिर्फ इसलिए समझाने के लिए कि ए दूरी पे नियरेस्ट है तो रूट टू ए पे नेक्स्ट, और उसके बाद और भी आगे वाला। नेक्स्ट बात करते हैं बॉडी सेंटर की। मैंने आपको बताया हमारे लिए केवल वही डायग्राम काम का है जिसमें हम ए और आर का रिलेशन निकाल सकें। तो बॉडी सेंटर के अंदर अगर हम इफेक्टिव नंबर ऑफ एटम देखेंगे तो बॉडी सेंटर वाले का कंट्रीब्यूशन पूरा और कॉर्नर वाले का कंट्रीब्यूशन आठों कॉर्नर का मिला के eight into one by eight मतलब वन। तो बॉडी सेंटर और कॉर्नर वाले का मिला के हमारे पास ये आ गया, बॉडी सेंटर वाले का कॉर्नर वाले का मिला के इफेक्टिव नंबर ऑफ एटम कितने हो गए, दो, ठीक है। ए और आर का रिलेशन कैसे निकालेंगे, तो देखिए ये वाला जो एटम है ये बॉडी सेंटर वाला एटम है, तो यहाँ के केस में कॉर्नर वाला एटम और बॉडी सेंटर वाला एटम आपस में एक दूसरे के साथ टच में रहते हैं, ठीक है। कॉर्नर वाला एटम और बॉडी सेंटर वाला एटम आपस में टच में रहते हैं, तो हर कॉर्नर वाला एटम बॉडी सेंटर के साथ टच में रहेगा। तो ये जो हमारे पास दूरी है, ये जो दूरी है, ये दूरी कितनी निकल के आएगी बॉडी सेंटर की, रूट थ्री है। और इस रूट थ्री ए की बात करें तो इस रूट थ्री ए में देखिए, इस रूट थ्री ए में अगर ये दूरी रूट थ्री है, रूट थ्री ए है, तो इस रूट थ्री ए दूरी में आपको चार रेडियस दिखेंगे, आपको चार रेडियस दिखेंगे। कैसे चार रेडियस दिखेंगे? एक इस वाले एटम का आर, अगले वाले का टू आर, फिर इस वाले का आर। तो देख लीजिए ये वाला मान लीजिए मैं बॉडी सेंटर एटम की तरह कंसीडर करके चल रहा हूँ, तो आपको समझ में आ जाएगा कि ये जो हमने यहाँ पे एटम लिखा हुआ था इसका रेडियस आर वाला, सेंटर वाले का टू आर और यहाँ का आर, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो गया, रूट थ्री ए किसके बराबर आ जाएगा, फोर आर के बराबर आ जाता है। यहाँ पे रूट थ्री ए किसके बराबर आ जाता है, फोर आर. ए और आर का रिलेशन मिल गया। पैकिंग फ्रैक्शन निकाल सकते हो। पैकिंग फ्रैक्शन में क्या देखते थे कि भाई volume occupied atoms by atoms divided by total volume. Volume occupied by atoms कैसे निकाला, Z into four by three pi R cube. Z हमारे पास टोटल एटम्स है, four by three pi R cube एक एटम का वॉल्यूम है, उसको ए क्यूब से डिवाइड कर दिया। ए और आर का रिलेशन हमें पता है, ये यहाँ पे चिपकाया, हमारे पास कितना आंसर आ गया, जीरो पॉइंट सिक्स एट। तो पैकिंग एफिशिएंसी कितनी आ गई, सिक्सटी एट परसेंट। ध्यान रखना है बीसीसी के अंदर जो सेंटर वाला एटम होता है उसको सारे कोने वाले एलिमेंट टच कर रहे होते हैं, तो सेंटर वाले एटम को सारे कोने वाले एटम टच कर रहे हैं तो इसका मतलब उसको आठ एटम्स टच कर रहे हैं, तो इसका कोऑर्डिनेशन नंबर कितना आ जाता है, आठ आ जाता है। तो यहाँ पे कोऑर्डिनेशन नंबर कितना आ रखा है, देखो आठ आ रखा है। सेकंड और थर्ड को इतना ज़्यादा ध्यान रखने की जरूरत नहीं है, यहाँ पे मेंशन कर दिया, मैं याद करने का तरीका आपको बता दूंगा, ठीक है। अब आते हैं फेस सेंटर। तो नाम से पता चल रहा है कि कॉर्नर पे एलिमेंट्स होंगे और फेस के सेंटर पे। कॉर्नर वाले का कंट्रीब्यूशन हो गया eight into one by eight, तो हो गया वन, और फेस कितने होते हैं, छः, हर फेस पे लाई करने वाले एटम का कंट्रीब्यूशन वन बाई टू, तो ये हो गया one plus three is equal to four, ठीक है। तो हमें ध्यान रखना है कि एफसीसी के अंदर इफेक्टिव नंबर ऑफ एटम्स कितने निकल के आए, चार। यहाँ पे ए और आर में क्या रिलेशन होगा, तो यहाँ पे देखना है कि एक फेस पे अगर एक फेस का डायग्राम बनाऊँ तो एक फेस है, ये एक फेस है, तो यहाँ पे देखिए इस फेस पे लाई करने वाले एटम्स इस तरीके से दिखेंगे आपको, इस फेस पे लाई करने वाले एटम्स इस तरीके से। तो फेस डायगोनल की जो लेंथ होती है वो कितनी होती है, रूट टू ए। तो root two A is equal to क्या आ जाएगा, फोर आर। अब की बार फिर से क्या आ जाएगा, root two A is equal to four R.
बॉडी सेंटर के अंदर root three A is equal to four R आया था, क्योंकि वहाँ पे एटम कहाँ था, बॉडी के सेंटर पे था, ठीक है। और यहाँ पे तो फेस के सेंटर पे है, तो फेस डायगोनल की दूरी मैंने बताई थी root two A, root two A is equal to four R. तो ये आपके लिए इंपॉर्टेंट चीज यही है कि आपको ये रिलेशन पता हो। जैसे सिंपल क्यूब में A equal to two R, body centre में root three A is equal to four R और फेस सेंटर में root two A is equal to four R. यहाँ से ए और आर का रिलेशन निकल गया। फिर से पैकिंग फ्रैक्शन कैसे, number of atoms multiply by four by three pi R cube divided by A cube. A और आर का रिलेशन हमें पता है, यहाँ से ए और आर का रिलेशन यूज करके आपने क्या कैलकुलेट कर लिया, पैकिंग एफिशिएंसी कैलकुलेट कर ली। पैकिंग एफिशिएंसी आ जाती है सेवेंटी फोर परसेंट। तो अब देखिए अगर मैं सिंपल क्यूब की बात करूँ तो वो आता है उसकी packing efficiency fifty two point four, body centre cube की बात करूँ तो सिक्सटी एट परसेंट और अगर फेस सेंटर क्यूब की बात करूँ तो सेवेंटी फोर परसेंट। तो अगर मैं क्यूबिक सिस्टम में बात करूं तो सबसे ज़्यादा क्लोजली पैक्ड कौन सा है, सबसे ज़्यादा क्लोज पैक कौन सा है, एफसीसी। इसीलिए एफसीसी को आप सीसीपी भी कह देते हो। क्या कह देते हो एफसीसी को, सीसीपी भी कह देते हैं, ठीक है। और एफसीसी का जैसे सिंपल क्यूब का कोऑर्डिनेशन नंबर छः आया था, plus X minus X plus Y minus Y plus Z minus Z, और बॉडी सेंटर का आठ आया था, सेंटर वाले एलिमेंट को आठों कोने टच कर रहे थे, ठीक है, इसीलिए। और एफसीसी का कितना आता है, बारह, ठीक है। इसको विजुलाइज नहीं करते, इसको डायरेक्टली अभी आप याद रखिए, ठीक है। अब मैं सबको याद करने का सेकंड नेबर थर्ड नेबर भी याद करने का आपको बता देता हूँ। कोऑर्डिनेशन नंबर की एक टेबल बना रहा हूँ, उसको ध्यान समझना कि अगर सिंपल क्यूब की बात करेंगे तो उसके फर्स्ट नेबर छः, बॉडी सेंटर के नियरेस्ट नेबर मतलब फर्स्ट वाला, ठीक है, ये आया आठ और इसका मैंने आपको याद करने का बताया बारह। अब क्या करिएगा, चुपचाप से इस बारह को उठा के यहाँ ले जाइए, बारह को उठाया, ठीक है, उसको दो पार्ट में डिवाइड कर दीजिए, कितना हो गया, छः और छः। तो आपको फर्स्ट नेबर तो पता लग गया छः आठ बारह जो आपने पढ़े थे। फिर सेकंड नेबर के लिए इस बारह को उठा के ऊपर ले गए तो जो बारह हो गया वो सिंपल क्यूबिक का नेक्स्ट नियरेस्ट मतलब सेकंड नेबर हो गया। तो ये हो गया फर्स्ट नेबर, ये हो गया सेकंड नेबर, ये हो गया थर्ड नेबर, ठीक है। अब क्या करा, अगली बार आप आठ और बारह दोनों को उठाइए, अगली बार आप आठ और बारह दोनों को उठाइए, तो आठ को उठाया और बारह को उठाया और यहाँ लिख दिया चौबीस, ये आप याद रख लेना, ठीक है। तो किस तरीके से, छः आठ बारह, बारह को उठाया, बारह छः छः और फिर आठ और बारह दोनों को उठाया और यहाँ लिख दिया चौबीस। तो ये सब के आपको फर्स्ट सेकंड थर्ड नेबर याद हो जाएंगे। केवल फर्स्ट याद रखने की जरूरत है, एग्जाम में फर्स्ट से ही पूछा है, लेकिन अगर सेकंड भी पूछ ले तो आपको पता होना चाहिए, ठीक है। तो ये याद रखने का तरीका, विजुअलाइज करने के लिए मैंने ऊपर डिस्टेंस भी मेंशन कर रखी है, तो आप वो डिस्टेंस से देख के आप विजुअलाइज करने की ट्राई करिएगा। नहीं समझ में आए तो आप पूछ सकते हैं, ठीक है, कमेंट बॉक्स में, कमेंट बॉक्स में पूछ लेना। अगर आप नेक्स्ट बात करें डेंसिटी की, तो डेंसिटी क्या होती है, मास बाई वॉल्यूम। तो उसके एक्सप्रेशन इस तरीके से सोल्व करके लिखा हुआ है, अगर नहीं समझ में आए तो यहाँ से देख लेना। एक्सप्रेशन यहाँ पे क्या निकल के आता है, डेंसिटी इज इक्वल टू जमना, ठीक है, याद रखना है जमना, जेड इंटू एम मतलब जम और divided by N A into A cube, ठीक है। तो ध्यान रखना है जमना आता है, जम ऊपर आता है ना, N A into A cube नीचे आता है। तो डेंसिटी का फॉर्मूला हमेशा ये लगा देना है, ठीक है। जेड का मतलब effective number of atoms, simple cube में वन हो गया, बॉडी सेंटर में टू हो गया, फेस सेंटर में चार हो गया।
एम का मतलब क्या हो गया, मोलर मास, ठीक है, ग्राम पर मोल में, ठीक है। ए किसमें ले, एन ए हो गया एवोगैड्रो नंबर, ए किसमें लेना है, सेंटीमीटर क्यूब में। तो अगर देखो यहाँ पे ध्यान रखना, अगर डेंसिटी ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब में पूछी है तो मास ग्राम पर मोल में और ए को सेंटीमीटर में ले लेना। लेकिन अगर डेंसिटी किलोग्राम पर मीटर क्यूब में पूछी है तो मास किलोग्राम पर मोल में और ए को किसमें ले लेना है, मीटर में, ठीक है। तो डेंसिटी का फॉर्मूला जमना याद रखना है, क्वेश्चन हो जाएंगे। अब इसके अलावा एक और जो स्ट्रक्चर है जो हमें इंपॉर्टेंटली पढ़ना है वो क्या पढ़ना है, hexagonal close packing, H C P. Cubic के साथ साथ एक हेक्सागोनल क्लोज पैक और उसके भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो ध्यान रखना है। तो इसके अंदर एटम्स की प्रेजेंस देख लेते हैं। इसके अंदर एटम्स कहाँ होते हैं, देखो यहाँ पे सारे ये हेक्सागन है, एक हेक्सागन है दिख रहा होगा, इस हेक्सागन में ये, ये एटम्स हैं, तो सारे हेक्सागन ये छः के छः कोने पे, इस हेक्सागन के कोने पे, ऐसे ही नीचे भी एक हेक्सागन है उसके भी कोने पे, तो बारह तो ये कोने हो गए, हर कोने का कंट्रीब्यूशन बारह कोने हो गए, हर कोने का कंट्रीब्यूशन कितना आ गया, वन बाई सिक्स आ गया। तो बारह कोने हो गए, हर कोने का कंट्रीब्यूशन वन बाई सिक्स आ गया। बारह कोने हो गए थे, छः तो ये दिखा दिए मैंने और छः आप ये देख सकते हैं, बारह कोने हो गए और हर कोने का कंट्रीब्यूशन वन बाई सिक्स आ गया। बारह कॉर्नर्स हो गए, हर कोने का कंट्रीब्यूशन वन बाई सिक्स हो गया, ठीक है। और ये जो फेस सेंटर वाले एटम्स है, देखो अब ये वाला जो एटम है, ये वाला जो एटम है और ये जो वाला एटम है, ये जो फेस सेंटर वाले एटम है इनका कंट्रीब्यूशन कितना हो गया, वन बाई टू। और जो ये तीन एटम जो सेंटर में दिख रहे हैं, जो तीन एटम सेंटर में दिख रहे हैं, एक दो तीन, ये जो तीन एटम सेंटर में दिख रहे हैं इनका कंट्रीब्यूशन पूरा का पूरा वन। तो इफेक्टिव नंबर ऑफ एटम कितने हो गए, छः, ठीक है। कॉर्नर वाले का वन बाई सिक्स, जैसे क्यूब के अंदर वन बाई एट आता था, आठ कोने होते थे तो वन बाई एट आ जाता था, इसके अंदर छः कोने हैं तो वन बाई सिक्स आ गया, ठीक है। अब यहाँ पे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है कि ये देखिए, यहाँ पे आपको जो फर्स्ट वाली जो ये दिख रहा है हेक्सागन, तो इसको अगर मैं लेयर ए कह दूँ, बीच में तीन एटम है उसको लेयर बी कह दूँ, फिर से हेक्सागन दिख रहा है उसको क्या कह दूँ, ए। तो ये हमारे पास होती है A B A B type packing. क्या होती है, A B A B type packing होती है, ठीक है। अगर आपसे A B A B type packing भी नाम ले दे तो इसका मतलब हेक्सागोनल क्लोज पैक के बारे में बात करना चाह रहा है। अब इसमें देखिए इंपॉर्टेंट क्या है कि ए और आर का रिलेशन क्या होगा, लेकिन यहाँ पे देखिए, यहाँ पे हेक्सागन की अगर बात करें तो दो साइड सेम होती हैं और एक साइड अलग होती है, ठीक है। जैसे क्यूब में तो सारी साइड सेम थी, तो यहाँ पे किस तरीके का रिलेशन आएगा वो देख लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए, अगर यहाँ पे मैंने फोटो बना रखा है उसमें आपको डायरेक्टली समझ में आ जाएगा कि यहाँ से ए इक्वल टू क्या आ रहा है, टू आर. तो ए को किसके बराबर कर दिया, टू आर के बराबर। और ए और बी बराबर है, तो ए और बी बराबर है, तो ए और बी दोनों के दोनों किसके बराबर आ जाएंगे, टू आर के बराबर। अब बात करते हैं इस हाइट की, तो ये जो हाइट है वो आपको याद रखनी पड़ेगी कि ये हाइट कितनी आती है, तो इसका फॉर्मूला डायरेक्टली याद रखिए कि four R root two by three. वैसे कैलकुलेट भी कर सकते हैं, लेकिन डायरेक्टली याद करने में फ़ायदा है कि जो हाइट आ गई वो कितनी आ गई, four R root two by three, ठीक है। अब यहाँ से अगर मैं आपसे बात करूँ कि ये जो हाइट आई है, ये हाइट जो आई है वो ए लेयर, फिर बी लेयर, फिर ए लेयर, इनके बीच में, तो अगर मैं आपसे दो लेयर्स के बीच में बात करूँ कि ए बी लेयर के बीच में सेपरेशन बताओ, तो वो कितना हो जाएगा, एच बाई टू। तो एच बाई टू, तो एच बाई टू, एच की वैल्यू पता है हमें four R root two by three, तो एच बाई टू की वैल्यू निकाल लेना, आ जाएगी two R root two by three.
जैसे क्यूब का सिंपल वॉल्यूम निकालते थे तो कैसे निकाल लेते थे, ए क्यूब, लेकिन इसके केस में हमारे पास ए क्यूब तो हो नहीं सकता क्योंकि दो साइड सेम है, तीसरी साइड अलग है। तो उस केस में हम कैसे निकालेंगे, तो आप क्या करेंगे, यहाँ पे आपको दिख रहा होगा, जैसे देखो यहाँ जो मैंने डायग्राम बनाया ना, ये जो डायग्राम ए और आर का रिलेशन दिखाने के लिए यहाँ पे एटम्स को मैंने टच करके दिखाया हुआ है, लेकिन यहाँ पे जो मैं ऊपर दिखा रहा हूँ वहाँ पे मैंने टच करके नहीं दिखा हुआ है सिंप्लिसिटी के लिए। तो यहाँ पे आपको अगर इसका वॉल्यूम निकालना है तो आप कैसे निकालेंगे, वॉल्यूम कैसे निकालेंगे, वॉल्यूम निकालेंगे area of base into height. तो अगर मैं इस एरिया ऑफ बेस की बात करूँ, इस एरिया ऑफ बेस की बात करूँ तो एरिया ऑफ बेस में यहाँ पे आपको सिक्स इक्विलेटरल ट्रायंगल दिख रही होंगी, एक दो तीन चार पाँच छः, छः इक्विलेटरल ट्रायंगल। तो इक्विलेटरल ट्रायंगल का एरिया क्या हो गया, root three by four A square, ठीक है, साइड ए हो गई तो, तो वो वहाँ से आप six into root three by four A square से आप क्या निकाल लेंगे, एरिया ऑफ बेस, हाइट हो गई एच, मैंने ये निकाल रखी है। तो यहाँ से आपके पास वॉल्यूम ऑफ यूनिट सेल निकल के आ जाएगा कितना, twenty four root two R cube. तो यहाँ से आ जाएगा, ये सोल्व करके देख लेंगे, twenty four root two R cube. और यहाँ से हम पैकिंग फ्रैक्शन भी निकाल सकते हैं, तो number of atoms multiply by volume of one atom divided by total volume of cube, तो ये भी कितना आ जाता है, सेवेंटी फोर परसेंट। तो अगर हम बात करें कि हमारे पास चाहे एच सी पी हो चाहे एफ सी सी हो, दोनों के केस में एच सी पी और एफ सी सी दोनों के केस में हमारे पास पैकिंग फ्रैक्शन कितना आता है, सेवेंटी फोर परसेंट। कितना आता है, सेवेंटी फोर परसेंट। अब इसके केस में एक बात और समझ लेनी है कि जो हमारे पास, जो हमारे पास ये जो सेंटर वाला एलिमेंट है, ये जो सेंटर में एलिमेंट जो मैंने दिखा रखा है, ये जो सेंटर वाला एलिमेंट है, ये वाला जो सेंटर वाला एलिमेंट है, इसका अगर मैं कोऑर्डिनेशन नंबर निकालूं तो ये छः के छः एटम्स इनको टच करेगा, छः को इनको टच करेगा, तीन एटम्स जो इसके नीचे हैं उनको टच करेगा और तीन ऐसे ही एटम्स इनके ऊपर भी लाई करेंगे। क्योंकि देखिए अगर इसको ए लेयर कहा, इसको बी लेयर कहा, तो इसके ऊपर फिर से कौन सी लेयर आएगी, बी लेयर आएगी, सॉरी। तो अपनी लेयर में छः को टच कर रहा है, बी वाली लेयर में तीन को कर रहा है और ऊपर वाली लेयर में भी तीन को कर रहा है। तो छः तो सेम लेयर में टच करेगा, तीन ऊपर वाले में, तीन नीचे वाले में, तो इसका भी कोऑर्डिनेशन नंबर कितना निकल के आएगा, बारह। तो पैकिंग फ्रैक्शन दोनों का सेम होता है और इनका कोऑर्डिनेशन नंबर भी दोनों का सेम होता है, ठीक है। एक और बात हमें ध्यान रखनी है, नोट करके बता दे रहा हूँ कि पैकिंग एफिशिएंसी अपॉन जो डेंसिटी होती है वो क्या होती है, कॉन्स्टेंट होती है, ठीक है। पैकिंग फ्रैक्शन या पैकिंग एफिशिएंसी अपॉन डेंसिटी का जो रिलेशन होता है वो कांस्टेंट होता है। तो जिनकी पैकिंग एफिशिएंसी की वैल्यू सेम आ रही है तो लगभग ध्यान रखना कि अगर एक एलिमेंट एच सी पी में भी क्रिस्टलाइज हो रहा है और एफ सी सी में भी क्रिस्टलाइज हो रहा है, तो अगर उनकी पैकिंग एफिशिएंसी तो सेवेंटी फोर ही होती है तो उनकी डेंसिटी भी क्या ही आएगी, सेम आएगी। तो packing efficiency upon density is equal to constant. ये रिलेशन आप उन क्वेश्चंस में लगा सकते हो जिसमें कहते हैं कि एक एलिमेंट पहले बी सी सी में था, अब वो एफ सी सी में चला गया, तो उनकी डेंसिटी का रिलेशन बताओ। तो उसमें आपको पैकिंग एफिशिएंसी का तो रिलेशन पता ही है कि भाई बी सी सी की पैकिंग एफिशिएंसी सिक्सटी एट है, एफ सी सी की सेवेंटी फोर है, तो उस तरीके से आप क्या कर सकते हैं, P E upon D is equal to constant आएगा, ठीक है। तो ये उनके बीच में डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स की बातें हैं, एस सी पी और एफ सी सी, एफ सी सी। अब देखो एच सी पी को जैसे मैंने कहा A B A B type, ठीक है, एफ सी सी को हम कह सकते हैं A B C A B C type packing. वो इसका आप अगर पैकिंग बना के देखोगे तो आपको समझ में आ जाएगा, अभी के लिए आप ध्यान रखना।
ठीक है, तो एच सी पी के बारे में भी हमने पढ़ लिया, एच सी पी में देख लेते हैं। इंपॉर्टेंट बात यह है कि distance between two layers H by two होती है, जो यहाँ पे मेंशन है। ठीक है, तो एच हमें याद रखना है four R root two by three. Volume कैसे निकाला, area of base into height. Area of base में छः इक्विलेटरल ट्रायंगल बन रही थी, तो सिक्स इक्विलेटरल ट्रायंगल का एरिया क्या होता है, six into root three by four A square, और हाइट की वैल्यू हमने निकाल ली थी। अब इस पे बेस्ड जो क्वेश्चन है देखिए, ये एडवांस 2008 का क्वेश्चन है। ठीक है, इसमें ऐसे ही डाल दिया, मेंस का क्वेश्चन नहीं है, वैसे फिर भी बताने के लिए बेसिक सा क्वेश्चन है कि एच सी पी के अंदर कितने एटम्स होते हैं। तो एच सी पी की अगर बात करें तो एच सी पी के अंदर आपके पास कितने एटम आए थे इफेक्टिव, छः एटम आए थे। वॉल्यूम कितना निकल के आया था, वॉल्यूम निकल के आया था twenty four root two R cube, और एम्प्टी स्पेस सेवेंटी फोर परसेंट तो जगह भरी हुई है, तो हंड्रेड माइनस सेवेंटी फोर मतलब छब्बीस परसेंट जगह इसके अंदर आपके पास एम्प्टी स्पेस रहेगी। ठीक है, तो ये एक बेसिक सा था, डायरेक्टली अभी जो ऊपर सवाल किया उसी के बेस ऊपर जो थ्योरी पढ़ी उसी के बेसिस पे था, इसीलिए हमने इसको डायरेक्टली कर लिया। अब जो भी टॉपिक अभी जो कॉन्सेप्ट हमने simple cubic body centre F C C S C P पढ़ा है, उनके बेस पे जो क्वेश्चन है वो देख लेते हैं। अब कह रहे हैं कोऑर्डिनेशन नंबर बताओ एक मेटल जो एच सी पी में जा रहा है। अभी बताया कि इसका भी कोऑर्डिनेशन नंबर कितना होता है, बारह। जैसे सिंपल क्यूब का हो गया छः, बी सी सी का हो गया कितना आठ, और एफ सी सी का कितना हो गया बारह। ये याद कराया था छः आठ बारह, बारह को ऊपर उठाया। ठीक है, एच सी पी का भी एफ सी सी जैसा ही होता है, एच सी पी का भी एफ सी सी जैसा ही होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कह रहा है, एक सब्सटेंस है A X P Y face centred cubic lattice बना रहा है। ए कहाँ जा रहे हैं, सारे कॉर्नर पे, तो ए कितने हो गए भाई, eight into one by eight, तो ए हो गया वन। ठीक है, बी कहाँ जा रहे हैं, सेंटर ऑफ ईच फेस, तो बी हो गया हमारे पास छः, हमारे पास फेस होते हैं, सबके सेंटर पे जा रहे हैं, हर का कॉन्ट्रीब्यूशन वन बाई टू, तो हो गया ए बी थ्री। क्या फॉर्मूला आ जाएगा हमारे पास, A B three. Next question की अगर बात करें कि total volume of atoms present in present in a face centre cubic unit cell, FCC के अंदर टोटल वॉल्यूम क्या कितना होता है, तो एफसीसी के अंदर नंबर ऑफ एटम्स कितने आते हैं, चार। वॉल्यूम ऑफ वन एटम कितना होता है, four by three pi R cube. ठीक है, तो हमारे पास कितने हो जाएंगे, इसको चार से मल्टीप्लाई कर दो। ठीक है, एक एटम का volume four by three pi R cube, total atoms कितने होते हैं, इफेक्टिव नंबर ऑफ एटम चार, तो हमारे पास क्या आंसर आ जाएगा, sixteen by three pi R cube. Next question फिर से क्या कह रहा है कि पोटेशियम हमारे पास बीसीसी लेटिस बनाता है, उसमें कोऑर्डिनेशन नंबर बताओ पोटेशियम का, बीसीसी का बताइए, तो बीसीसी अभी याद कराया था छः आठ बारह, बीसीसी का कितना होता है, आठ होता है, तो आप ये बता सकते हैं कोऑर्डिनेशन नंबर कितना हो गया, आठ। कोऑर्डिनेशन नंबर मतलब नियरेस्ट नेबर के बारे में बात करना चाह रहा है। नेक्स्ट क्या कह रहा है हमें, नेक्स्ट हमें कह रहा है, नेक्स्ट हमें कह रहा है कि कॉपर है एफसीसी क्रिस्टल बनाता है जिसकी एज लेंथ 361 पिकोमीटर है, मतलब ए की वैल्यू दे रखी है, ए दे रखा है हमें 361 पिकोमीटर। हमसे पूछ रहा है रेडियस पूछ रहा है, अब रेडियस पूछ रहा है तो एफसीसी के अंदर ए और आर का रिलेशन बताओ, तो एफसीसी में क्या होता है हमारे पास, four R is equal to root two A. FCC में हमारे पास क्या होता है, four R is equal to root two A. तो हमसे रेडियस ऑफ एटम पूछा है, तो हम क्या कर लेंगे, रेडियस ऑफ एटम निकाल लेंगे इस फॉर्मूले का यूज़ करके, तो आपके पास ये भी आसान सा है। ठीक है, तो ए और आर पे बेस्ड क्वेश्चन पूछे जाते हैं, कोऑर्डिनेशन नंबर पे, इफेक्टिव नंबर ऑफ एटम्स पे, तो वो हमने कर लिया।
नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है कि परसेंटेज ऑफ फ्री स्पेस बताओ क्यूबिक क्लोज पैक स्ट्रक्चर में और बॉडी सेंटर्ड में। तो सीसीपी मतलब एफसीसी, 74% जगह भरी होती है, मतलब 26% जगह खाली है, ठीक है। और बीसीसी के अंदर 68% जगह भरी होती है, मतलब कितनी जगह खाली है, 32% जगह खाली है। तो जो ऑप्शन देख लो बी ऑप्शन मैच कर जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कह रहा है कि कॉपर है, ये सब प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन है, आसान आसान है, देख लो, ठीक है। ये नहीं है कि मैंने आसान आसानी सेलेक्ट करे हुए, सारे आसानी क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं मेंस में, आप देख लेना प्रीवियस ईयर आपके पास भी होगी, ठीक है। आर्काइव क्या कह रहा है, कॉपर का एफसीसी यूनिट सेल स्ट्रक्चर है जिसकी एज लेंथ कितनी दे रखी है, एक्स एंगस्ट्रोम। तो एफसीसी है जिसकी एज लेंथ दे रखी है एक्स एंगस्ट्रोम। अप्रोक्सीमेट डेंसिटी बतानी है, डेंसिटी का क्या फॉर्मूला है भाई, density is equal to Z into M by N A into A cube. Density किसमें पूछी है हमसे, पूछी है ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब में। तो मोलर मास किसमें ले लेना है, ग्राम में, ग्राम पर मोल में ही दे रखा है, ग्राम पर मोल में ही दे रखा है। एफसीसी है तो जेड की वैल्यू कितनी आ जाएगी, चार। ए का एक्स एंगस्ट्रोम दे रखा है तो उसको किसमें कन्वर्ट कर लेंगे, सेंटीमीटर में, तो आ जाएगा ten raise to power minus eight centimetre का क्यूब। तो यहाँ से हमारे पास डेंसिटी आ जाएगी एक्स की टर्म्स में। एन ए एवोगैड्रो नंबर है, ऑलरेडी पता है, six point zero two three into ten raise to power twenty three. तो यहाँ से आप किसकी वैल्यू निकाल लोगे, डेंसिटी की वैल्यू निकाल लेना, ठीक है। इक्वेशन सोल्व करके डेंसिटी की वैल्यू निकालेंगे तो हमारे पास बी ऑप्शन इसमें मैच कर जाएगा। आंसर लिखा ही हुआ है यहाँ पे। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन फिर से डेंसिटी का एक सॉलिड है, इस बार आपको डेंसिटी गिवन है, density is equal to Z into M Jamuna, density is equal to Jamuna. Density कितनी गिवन है बताइए, nine into ten raise to power three kilogram per metre cube. अगर ये किलोग्राम में है तो मास किसमें लेना है, किलोग्राम पर मोल में, मोलर मास किलोग्राम पर मोल में, और ये किसमें लेना है, मीटर में लेना है। जेड की वैल्यू एफ सी सी है तो जेड की वैल्यू हो गई चार, एन ए हो गया एवोगैड्रो नंबर जो कि कितना दे रखा है क्वेश्चन में ही गिवन है, six into ten raise to power twenty three, और ए क्यूब मीटर में लेना है तो कितना आ जाएगा two hundred root two picometre में है, पिकोमीटर को मीटर में कन्वर्ट करेंगे तो ten raise to power minus twelve metre. तो यहाँ से इसको क्यूब कर देंगे, इसका क्यूब कर देंगे तो ए क्यूब की वैल्यू आ जाएगी, ठीक है। तो यहाँ से आप मोलर मास कैलकुलेट कर लेंगे, मोलर मास किसमें आएगा, किलोग्राम पर मोल में, ऑप्शन भी किलोग्राम पर मोल में दे रखे हैं, जैसे ही सोल्व करोगे ए वाला ऑप्शन मैच कर जाएगा, ठीक है। ये तो डायरेक्टली थ्योरी पढ़ा दी, तो अब इस क्वेश्चन में कुछ नहीं है, 2019 का क्वेश्चन है, ठीक है, लास्ट ईयर का ही क्वेश्चन था। ये भी, ये क्वेश्चन भी 2019 का है। इसमें क्या कह रहा है, बीसीसी यूनिट सेल है सॉलिड वन, और उसके अंदर ये एटम्स की पोजीशन दे रखी है, रेडियस हो, अच्छा उससे हमने एक दूसरी सेल बनाई उसी टाइप की जिसके अंदर एटम बी का जो रेडियस है, radius of atom B R B is equal to twice of R A, radius of B is equal to twice of R A कह रहा है, और यूनिट सेल, अ, एज लेंथ है वो 50% ज़्यादा है सॉलिड टू के अंदर, यूनिट सेल एज लेंथ। मतलब अगर मैं ए की बात करूं तो ए ऑफ सॉलिड अगर ए की बात करी जाए तो जो सॉलिड टू है उसका जो ए है वो हमारे पास ट्वाइस या फिफ्टी परसेंट ज़्यादा है, मतलब वन पॉइंट फाइव टाइम्स है, वन पॉइंट फाइव टाइम्स है। अगर इसका ए है तो उसका फिफ्टी परसेंट ज़्यादा हो गया ना, मतलब वन का फिफ्टी परसेंट हो गया पॉइंट फाइव, तो मतलब one plus point five, one point five times A हो गया, मतलब सॉलिड वन के कंपैरिजन में। तो हमें क्या दे रखा है, radius of B twice of radius of A है, और edge length of solid two one point five times edge length of solid one है। अब हमसे क्या पूछा है कि what is the approximate packing efficiency in solid two बताओ। सॉलिड टू में पैकिंग एफिशिएंसी बतानी है। तो सॉलिड वन की बात करते हैं। सॉलिड वन कैसा है भाई? सॉलिड वन हमारे पास क्या है? बीसीसी स्ट्रक्चर है। कैसा स्ट्रक्चर है? बीसीसी। तो यहाँ पे ए और आर का रिलेशन बताओ, तो four R is equal to क्या आता है बताओ? Four R is equal to root three आता है। तो बीसीसी स्ट्रक्चर है तो हमारे पास क्या हो जाएगा? Four R is equal to root three है। तो यहाँ से हमारे पास ए क्या आ जाएगा? ए आ जाएगा four by root three R. ठीक है, अब अगर मैं सॉलिड टू की एज लेंथ पूछूँ, सॉलिड टू की एज लेंथ पूछूँ, तो सॉलिड टू की एज लेंथ है फिफ्टी परसेंट ज़्यादा है, फिफ्टी परसेंट ज़्यादा है, तो इसका फिफ्टी परसेंट निकाल के इसमें जोड़ दो, four by root three R, इसका fifty percent two by root three R, मतलब कितना आ गया six by root three R. ये हमारे पास क्या आ गई, six by root three R हमारे पास क्या आ गया, सॉलिड टू की एज लेंथ। ठीक है, सॉलिड टू की हमारे पास एज लेंथ आ गई। अब हमसे क्या पूछा है इसने, अप्रोक्सीमेट पैकिंग एफिशिएंसी निकालो। तो पैकिंग एफिशिएंसी कैसे निकालनी है, पैकिंग, पैकिंग फ्रैक्शन निकाल लेते हैं। तो हमारे पास एट बी वाले सॉलिड, सेकंड सॉलिड की बात कर रहा है, तो आठ कोने पे हमारे पास ए है, तो ए कितने हो गए, ए हो गए eight into one by eight, तो ए हो गया वन, और बी सेंटर पे है तो बी भी वन हो गया, तो आ जाएगा four by three pi R cube, मतलब ये तो ए के लिए four by three pi R cube, और बी वाले के लिए आ जाएगा four by three pi two R का क्यूब। टू आर क्यों लिखा मैंने, क्योंकि मेरे लिए आर जो है वो रेडियस ऑफ ए के बराबर मान रहा हूँ, जो मैं आर लिख रहा हूँ इसका मतलब वो रेडियस ऑफ ए है। ठीक है, ये तो हो गया हमारे पास, ये हमारे पास क्या हो गया, ये हमारे पास हो गया वॉल्यूम ऑक्यूपाइड बाई ए और B divided by total volume. तो हमारे पास टोटल वॉल्यूम क्या हो जाएगा, ए क्यूब। ए की वैल्यू कितनी आ रही है हमारे पास, ए की वैल्यू आ रही है सॉलिड टू में six by root three R, तो आ जाएगा six by root three R का क्यूब। यहाँ से सोल्व कर लेना, इसको सोल्व कर लेंगे, इसको सोल्व करके हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर देंगे तो हमारे पास क्या वैल्यू आ जाएगी, पैकिंग एफिशिएंसी की वैल्यू आ जाएगी। अप्रोक्स आंसर नाइन्टी परसेंट आएगा, तो इसका आंसर क्या हो गया, नाइन्टी परसेंट। नेक्स्ट जो टॉपिक है मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है, देखिएगा मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है, मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये, मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है सॉलिड स्टेट्स में। इसमें क्या कह रहा है, इसके अंदर हमसे कह रहा है कि radius ratio type of void के बीच में बात करनी है। ठीक है, तो हमें जो मेनली स्टडी करना है रेडियस का रेशियो, वो किसके लिए करना है, टेट्राहेड्रल, ऑक्टाहेड्रल और क्यूबिक सिस्टम के लिए। तो ये हमें क्या बताता है, ये हमें बताता है कि जब भी हम कोई आयनिक सॉलिड के बारे में स्टडी करते हैं तो उसमें एक तो एटम, एक तो आयन होता है वो लैटिस बना लेता है और दूसरा आयन कहाँ जाता है, वॉइड्स में। तो इससे हमें पता चलता है कि अगर मैं radius of plus upon radius of minus calculate कर लूँगा, ये हमें कैलकुलेट करना होगा और इसकी वैल्यू जिस भी रेंज में लाई करेगी, मान लीजिए इसकी वैल्यू इस रेंज में लाई कर रही है zero point two two four five से zero point four one four, तो इसका मतलब हो गया कि हमारे पास कौन से वॉइड में जाना पड़ेगा दूसरे आयन को, टेट्राहेड्रल वॉइड में। एक तो लैटिस बनाएगा, दूसरा वॉइड में जाएगा। अगर वो लाई कर रहा है R plus upon R minus zero point four one four में, तो हमारे पास zero point four one four से zero point seven three two में तो ऑक्टाहेड्रल वॉइड में जाएगा। तो जैसे अगर हम बात करें जेड एन एस की, जैसे हम बात करें यहाँ पे एन ए सी एल की, एन ए सी एल का तो सबको पता है, तो एन ए सी एल के बारे में बात करते हैं। तो एन ए सी एल के केस में radius of N A plus upon radius of C L minus इस रेंज में लाई करता है। कौन सी रेंज में, zero point four one four से zero point seven three two. इसका मतलब हो गया अगर इस रेंज में लाई कर रहा है तो एन ए प्लस कौन से वॉइड में गया होगा, ऑक्टाहेड्रल वॉइड में गया होगा। ठीक है। सी एस सी एल के केस में, सी एस सी एल के केस में देखो, अगर आप radius of N A plus upon radius of C L minus की वैल्यू zero point four one four से zero point seven three two में लाई कर रही है, तो radius of C S plus upon radius of C L minus की वैल्यू इससे आगे वाली रेंज में लाई करेगी। क्यों लाई करेगी? क्योंकि सी एस प्लस का रेडियस जो होगा वो एन ए के कंपैरिजन में ज़्यादा होगा और नीचे डिनोमिनेटर तो दोनों में सेम है, तो दोनों में नीचे तो सी एल माइनस ही है, तो दोनों में नीचे तो सी एल माइनस है, नीचे कोई फर्क नहीं है, लेकिन रेडियस ऑफ सीजियम प्लस काफ़ी ज़्यादा होगा, तो इसका मतलब हो गया कि देखो सी एस सी एल वाला आगे वाले में लाई करेगा, आगे वाली रेंज में लाई करेगा, जो कि कौन सी रेंज है, zero point seven three two से वन वाली रेंज है। तो इससे हमें पता चलता है कि कौन सा कैटायन कौन से या कौन सा कैटायन या एनायन कौन से टाइप के वॉइड में जा रहा है। तो एक तो आयन लैटिस बनाता है, दूसरा आयन वॉइड में जाता है। ठीक है, तो उसके बारे में भी आगे और स्टडी करते हैं जिससे थोड़ा क्लियर हो जाएगा। सबसे बात जो आपको ध्यान रखनी है वो ये ध्यान रखनी है कि आपके पास number of octahedral void, number of octahedral void हमारे पास effective number of atoms Z के बराबर ही होते हैं और number of tetrahedral voids two Z के बराबर होते हैं। ठीक है, तो कोई भी क्लोज पैक स्ट्रक्चर, चाहे एफसीसी की बात कर लें चाहे एससीपी की बात कर लें, हमारे पास नंबर ऑफ ऑक्टाहेड्रल वॉइड कितने आएंगे जेड और नंबर ऑफ टेट्राहेड्रल वॉइड कितने आएंगे टू जेड। अब हम पढ़ते हैं कि हमारे पास इनकी पोजीशंस क्या होती है। ठीक है, तो सबसे पहले बात करते हैं position of octahedral voids in FCC unit cell. तो एफसीसी के अंदर एटम्स कहाँ होते हैं भाई, एफसीसी के अंदर एटम्स कहाँ होंगे बताओ, कॉर्नर पे और फेस सेंटर पे। तो कॉर्नर और फेस सेंटर पे तो ऑलरेडी एटम्स प्रेजेंट है, मतलब वहाँ पे तो जगह खाली नहीं है, वॉइड का मतलब खाली जगह। तो अब वॉइड कहाँ पे होंगे, तो इसके केस में हमारे पास जो पोजीशन होती है ना ऑक्टाहेड्रल वॉइड की, वो कहाँ होती है, बॉडी सेंटर और एज सेंटर। देखो बॉडी के सेंटर पे भी एटम नहीं होता एफसीसी के अंदर तो, और एज के सेंटर पे भी एटम्स नहीं होते। तो अब ये ऑक्टाहेड्रल वॉइड का मतलब क्या है, तो देखो छः के छः फेस के सेंटर पे एटम है, छः के छः फेस, ये समझने की कोशिश करना, छः के छः फेस के सेंटर पे एटम है, तो छः के छः फेस के सेंटर हैं, उनके बीच में जो जगह बन रही होगी वो बॉडी के सेंटर पे बनेगी, और वो जो बॉडी के सेंटर है वो छः के बीच में लाई कर रहा है, छः फेस सेंटर के बीच में, तो जो छः के बीच में लाई करता है वो ऑक्टाहेड्रल वॉइड हो गया। छः के बीच में लाई करता है वो क्या हो गया, ऑक्टाहेड्रल वॉइड। तो अगर उस जो छः के बीच में जो जगह लाई कर रही थी, अगर उसमें कोई आयन जाके बैठेगा तो वो छः के बीच में बैठ जाएगा, छः के बीच में बैठ जाएगा, छः फेस सेंटर एटम के बीच में बैठ जाएगा, तो उसका कोऑर्डिनेशन नंबर भी छः हो जाएगा। तो यहाँ से एक बात और इंपॉर्टेंट सीखने को मिली कि अगर कोई चीज़ टेट्राहेड्रल वॉइड में जाती है तो इसका मतलब वो चार के बीच में, मतलब उसका कोऑर्डिनेशन नंबर चार, और अगर कोई ऑक्टाहेड्रल वॉइड में जाता है तो इसका मतलब वो छः के बीच में, मतलब उसका कोऑर्डिनेशन नंबर छः। कोई क्यूबिक वॉइड में चला जाता है तो उसका कोऑर्डिनेशन नंबर आठ। अब देखिए हमने बताया कि ऑक्टाहेड्रल वॉइड्स कहाँ होते हैं, तो ऑक्टाहेड्रल वॉइड्स हमारे पास होते हैं बॉडी सेंटर पे और एज सेंटर पे। अब इंपॉर्टेंट क्या चीज़ है कि अगर मान लीजिए हमारे पास ये तो लैटिस बना रहा है, जैसे ये तो मान लीजिए ये अगर मैं NaCl के स्ट्रक्चर की बात करूँ तो ये तो हो गया radius of Cl minus, यहाँ पे आ जाएंगे twice of radius of Na plus, ये वाला कौन सा वॉइड था सेंटर में, एज के सेंटर पे कौन सा वॉइड है, ऑक्टाहेड्रल वॉइड, और यहाँ से फिर से क्या आ गया radius of Cl minus. तो अगर मैं twice of radius of plus और twice of radius of minus की बात करूँ तो ए आता है, तो इसीलिए R plus upon R minus की वैल्यू यहाँ पे क्या आती है, ए बाई टू। इंपॉर्टेंट चीज़ है कि अगर हमारे पास कोई भी ऑक्टाहेड्रल वाले वॉइड टाइप का सवाल है तो उसके केस में R plus upon R minus कितना आएगा, ए बाई टू, क्योंकि देखिए एज के सेंटर पे कैसा वॉइड है, एज के सेंटर पे कैसा वॉइड है, ऑक्टाहेड्रल वॉइड। तो अगर एन ए प्लस को जाना है, सी एल माइनस लैटिस बना रहा है और यहाँ पे एन ए प्लस को जाना है तो कैसे में जाएगा, ऑक्टाहेड्रल वॉइड में। क्यों जाएगा ऑक्टाहेड्रल वॉइड में, वो अभी बताया, क्योंकि एन ए प्लस और सी एल माइनस का जो रेडियस रेशियो है वो ऑक्टाहेड्रल वाली रेडियस रेशियो वाली रेंज में लाई कर रहा है, तो इस तरीके से जाएगा। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है कि ये हमारे पास एज के सेंटर पे था ए बाई टू दूरी पे, तो ए बाई टू दूरी पे कैसा वॉइड था बताइए, ऑक्टाहेड्रल वॉइड। ये वाला भी कितनी दूरी पे था, ए बाई टू दूरी पे, ए बाई टू दूरी पे कैसा वॉइड था, ऑक्टाहेड्रल वॉइड। तो इनके बीच में अगर मैं मिनिमम डिस्टेंस निकाल लूँ, इनके बीच में अगर मैं ये डिस्टेंस निकाल लूँ, ये डिस्टेंस अगर निकाल लूँ तो ये डिस्टेंस क्या हो जाएगी हमारे पास, मिनिमम डिस्टेंस हो जाएगी, मिनिमम डिस्टेंस हो जाएगी दो ऑक्टाहेड्रल वॉइड्स के बीच में। ये एंगल नाइन्टी का है, पाइथागोरस थ्योरम से निकाल लेना, कितना आ जाएगा, ए बाई रूट टू। ठीक है, हमारे पास एग्जाम में पूछा हुआ है कि मिनिमम डिस्टेंस दो टेट्राहेड्रल वॉइड में बताओ, तो ये ऑक्टाहेड्रल की है, टेट्राहेड्रल की आगे बताते हैं। अब देखिए पोजीशन ऑफ टेट्राहेड्रल वॉइड्स, तो ऑक्टाहेड्रल वॉइड्स तो चार थे एफसीसी के अंदर, क्योंकि octahedral voids effective number of atoms या जेड के बराबर होते हैं। टेट्राहेड्रल वॉइड्स कितने होंगे, आठ। अब देखो एफसीसी के अंदर कौन कौन सी जगह पे ऑलरेडी एटम है, कॉर्नर पे एटम थे एफसीसी के अंदर, तो भाई कॉर्नर पे एटम थे और फेस सेंटर पे एटम थे। अब कुछ जगह पे हमारे पास ऑक्टाहेड्रल वॉइड है, बॉडी सेंटर पे और एज सेंटर पे, तो बॉडी सेंटर वाली और एज सेंटर वाली जगह पे भी टेट्राहेड्रल नहीं हो सकते। तो अब हमारे पास कौन सी जगह बची जिस पे टेट्राहेड्रल वॉइड लाई कर सकते हैं, तो देखो कॉर्नर और बॉडी सेंटर के बीच में जो जगह होगी, समझने की कोशिश करो, कॉर्नर और बॉडी सेंटर, कॉर्नर पे तो हमारे पास एटम है, ठीक है, बॉडी के सेंटर पे हमारे पास ऑक्टाहेड्रल वॉइड है, तो कॉर्नर और बॉडी सेंटर के बीच में जो जगह बचेगी उस जगह पे हमारे पास टेट्राहेड्रल वॉइड होगा। तो कॉर्नर और बॉडी सेंटर के बीच में जो जगह होती है, जैसे मान लीजिए कॉर्नर और बॉडी सेंटर के बीच में, जैसे ये हमने एक बॉडी डायगोनल बना दिया, ये हमने एक बॉडी डायगोनल बना दिया, तो ये जो कॉर्नर है ये हमारे पास क्या है, ये हमारे पास बॉडी सेंटर है, तो इसके बीच में ये वाली जगह है, ये वाली जगह जो मैंने यहाँ मार्क करी, यहाँ पे हमारे पास टेट्राहेड्रल वॉइड होता है। यहाँ पे हमारे पास क्या होता है, टेट्राहेड्रल वॉइड होता है, ठीक है। तो यहाँ पे समझ लेते हैं पोजीशन क्या होगी, पोजीशन होगी root three A by four distance होगी सेंट कॉर्नर से, from the corner, from the corner, root three A by four distance from the corner, her corner से root three A by four distance पे। जैसे ये हमारे पास एक बॉडी डायगोनल है, ए बी एक बॉडी डायगोनल है, तो देखो ये वाली जो डिस्टेंस है वो कितनी है, root three A by four. यहाँ से भी जो डिस्टेंस है वो कितनी है, root three A by four. तो देखिए हमारे पास चार बॉडी डायगोनल होते हैं, हर बॉडी डायगोनल पे दो टेट्राहेड्रल वॉइड हो गए, तो कितने हो गए, आठ, और सारे के सारे बॉडी के अंदर होंगे तो उनका कॉन्ट्रीब्यूशन वन ही रहेगा, ठीक है। तो कितनी दूरी पे होते हैं, root three A by distance from the corner, ठीक है, हर कॉर्नर से। अब यहाँ पे मान लीजिए ये radius of S minus two है सल्फाइड आयन, ये radius of zinc two plus है, तो radius of zinc two plus और अब ये कैसे पता चलेगा, क्योंकि इनका रेडियस रेशियो किस रेंज में लाई करेगा, टेट्राहेड्रल वाली रेंज में। तो यहाँ पे अगर R plus upon R minus का कभी भी कोई क्वेश्चन आता है तो उस केस में हमें ध्यान रखना है कि R plus plus R minus की वैल्यू आएगी root three A by four. जैसे अगर ऑक्टाहेड्रल का सवाल था, अगर ऑक्टाहेड्रल का सवाल था तो ऑक्टाहेड्रल वाले में क्या आया था, R plus plus R minus is equal to A by two, यहाँ पे R plus upon R plus R minus आएगा root three A by four, क्योंकि यहाँ से देखो ये वाला तो एटम हो गया एस माइनस टू तो जो लेटिस बना रहा है, और यहाँ पे जो मैंने ये दिखा रखा है आपको जिंक प्लस टू, तो ये कौन से वॉइड में जा रहा है, टेट्राहेड्रल में। अब कोई भी अगर टेट्राहेड्रल वॉइड में जा रहा है तो आपको समझ में आना चाहिए कि उसके कोऑर्डिनेशन नंबर की वैल्यू कितनी आएगी, चार निकल के आएगी, क्योंकि वो कितनों के बीच में रहेगा, चार के बीच में। अच्छा एक और बात है, एक और बात है कि minimum distance between two tetrahedral voids. तो देखो यहाँ पे अगर मैं इन दोनों टेट्राहेड्रल वॉइड की बात करूँ, ये दोनों टेट्राहेड्रल वॉइड की बात करूँ, इन दोनों टेट्राहेड्रल की वॉइड की बात करूँ, तो इन दोनों के बीच में जो डिस्टेंस निकल के आएगी वो निकल के आएगी root three A by two, ठीक है। इनके बीच में जो डिस्टेंस निकल के आएगी वो कितनी निकल के आएगी, root three A by two. लेकिन अगर मैं यही डिस्टेंस इनके बीच में निकालूँ तो उसको आप अगर कैलकुलेट करोगे तो वो कितनी आएगी, ए बाई टू, कितनी आएगी, ए बाई टू। तो ये ध्यान रखना, ये मिनिमम डिस्टेंस है। कुछ लोगों को लगता है कि एक ही बॉडी डायगोनल पे लाई करने वाले दो टेट्राहेड्रल वॉइड मिनिमम डिस्टेंस पे होंगे, लेकिन वो मिनिमम डिस्टेंस पे नहीं है। इस बॉडी डायगोनल पे लाई करने वाले, ए बी पे लाई करने वाले दो टेट्राहेड्रल वॉइड के बीच की दूरी root three A by two थी, और ये मिनिमम डिस्टेंस नहीं है, A by two minimum distance है। तो ध्यान रखना दो टेट्राहेड्रल वॉइड के बीच में क्या मिनिमम डिस्टेंस होती है, ए बाई टू। कैलकुलेट भी कर सकते हो, यहाँ पे तो मैं नहीं करके दिखा रहा, डायरेक्टली याद कर लेना। नेक्स्ट, यहाँ पे हमारे पास क्या था, ये टेट्राहेड्रल वॉइड था, बॉडी के सेंटर पे कैसा वॉइड था, ऑक्टाहेड्रल वॉइड था। इनके बीच की दूरी, तो इनके बीच की दूरी कितनी निकल के आ जाती है, root three A by four, क्योंकि ये तो यहाँ पे है, ये यहाँ पे है, ठीक है। तो आपको ये समझ में आ जाना चाहिए कि यहाँ से यहाँ से यहाँ तक की दूरी कितनी है बताओ, ये दूरी कितनी है, ये दूरी कितनी है, root three A by two. तो इसकी जो आधी दूरी हो गई, इसकी जो आधी दूरी हो गई वो कितनी हो गई, इसकी जो आधी दूरी हो गई वो हो गई root three A by four. तो minimum distance between two octahedral voids A by root two, minimum distance between two tetrahedral voids A by two, और मिनिमम डिस्टेंस बिटवीन ऑक्टाहेड्रल और tetrahedral voids root three A by four. तो सबकी पोजीशन पहले पता होनी चाहिए, तभी उससे रिलेटेड क्वेश्चंस आप कर पाएंगे। इंपॉर्टेंट बात यह है, अब हमें पता चल गया अगर कोई भी ऑक्टाहेड्रल वॉइड वाला सवाल है तो उसके केस में हम कोऑर्डिनेशन नंबर छः बता देंगे, टेट्राहेड्रल वॉइड में जा रहा है कोई तो उसका कोऑर्डिनेशन नंबर चार बता देंगे। रेडियस प्लस माइनस का रिलेशन भी हमें आ गया कि अगर ऑक्टाहेड्रल वॉइड है तो R plus plus R minus A by two होगा, और अगर वो टेट्राहेड्रल वॉइड है तो R plus plus R minus root three A by four होगा। इस पे बेस देखिए किस किस तरीके के क्वेश्चन पूछे गए हैं, वो सब कर लेते हैं फटाफट से। क्या कह रहा है कि एक कंपाउंड है वाई जो सीसीपी बना रहा है, मतलब सीसीपी मतलब एफसीसी, तो हमारे पास वाई कितना हो गया, वाई हमारे पास हो गया चार, ठीक है, और एक्स कहाँ पे जा रहा है, एक्स हमारे पास जा रहा है two by third of octahedral voids, तो octahedral two by third of tetrahedral void, तो टेट्राहेड्रल वॉइड कितने हो गए आठ, डबल होते हैं ना, tetrahedral void is equal to two Z, तो टू इंटू फोर मतलब एट आ गया, तो two by three of tetrahedral void, तो आ जाएगा वाई तो फोर और एक्स कितना आ गया सिक्सटीन बाई थ्री। इसको आप क्या करो, इसको आप थ्री से मल्टीप्लाई कर दो, तो वाई आ गया ट्वेल्व, एक्स आ गया सिक्सटीन, तो आ जाएगा X four Y three, X four Y three, ठीक है, आपके पास ये ऑप्शन मैच कर जाएगा इसमें, ठीक है, वॉइड से रिलेटेड क्वेश्चन था। तो इस क्वेश्चन में हमारे पास y तो आ गया फोर, x आ गया सिक्सटीन बाई थ्री, तो आप इसको क्या करो थ्री से मल्टीप्लाई कर दो, इसको थ्री से मल्टीप्लाई कर दोगे तो y आ जाएगा ट्वेल्व, x आ जाएगा कितना सिक्सटीन, तो यहाँ से आप इसको लिख सकते हो सिंपलेस्ट रेशियो में एक्स फोर वाई थ्री, तो आपके पास कौन सा ऑप्शन मैच कर जाएगा, ए ऑप्शन मैच कर जाएगा इस केस में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक कंपाउंड है जिसका formula A two B three है, जो एच सी पी लैटिस बना रहा है, ठीक है, और अब हमें पूछ रहा है कि कौन, ये तो हमारे पास 2019 का ही क्वेश्चन है, कौन एटम एच सी पी लैटिस बनाएगा और कौन एटम टेट्राहेड्रल वॉइड में जाएगा और कितना फ्रैक्शन ऑक्यूपाई करेगा। तो हमारे पास क्या फॉर्मूला दे रखा है, A two B three, A two B three. तो आप इसका, इसको इस तरीके से भी लिख सकते हो ए फोर बी सिक्स, ठीक है। तो हम मान के चलते हैं कि मैं इसको ए फोर बी सिक्स की तरह ट्रीट कर लेता हूँ, ठीक है, क्योंकि वो तो उसका ए टू बी थ्री इसका सिंपलेस्ट रेशियो ही तो है A four A four B six का। तो हम सबसे पहले अज्यूम करते हैं कि लेट कर लेते हैं कि बी हमारे पास एच सी पी लैटिस बना रहा है, बी क्या बना रहा है, एच सी पी लैटिस बना रहा है। तो B H C P lattice बना रहा है तो बी कितने हो गए बताइए, छः हो गए, बी छः हो गए। तो टेट्राहेड्रल वॉइड कितने आने चाहिए, टू जेड मतलब टू इंटू छः मतलब बारह। तो अब अगर हम हमारे पास B H C P lattice बना रहा है, बी छः भी हो गए, तो देखो बी छः ही हमने मान के चले। तो अगर ए की वैल्यू भी चार आ जाती है तो हमारे पास इसका मतलब है कि जो भी फॉर्मूला इसको सेटिस्फाई कर रहा है, अगर वो ए की वैल्यू फोर निकल आती है तो ये ऑप्शन करेक्ट हो जाएंगे। तो सबसे पहले हम फर्स्ट ऑप्शन को ही चेक करते हैं, ए ऑप्शन को, ए ऑप्शन को ही चेक करते हैं, ए ऑप्शन को। तो उसमें क्या कह रहा है, बी तो एच सी पी लेटिस बना रहा है, हमने मान बना लिया two by three of tetrahedral voids. तो देखिए ए Two by three of two by three of tetrahedral voids. तो टेट्राहेड्रल वॉइड हमारे पास कितने हैं? बारह। तो कितना आ जाएगा ये? आठ आ जाएगा। तो ए तो हमारे पास आठ नहीं है, ए कितने होने चाहिए? चार होने चाहिए, ठीक है, ए हमारे पास चार होने चाहिए। अब बी हमारे पास एस सी पी लैटिस बना रहा था, उसका एक और ऑप्शन है डी वाला, तो डी वाला भी चेक कर लीजिए, डी वाला भी चेक कर लीजिए, डी वाला भी। तो बी तो हमारे पास एस सी पी लैटिस बना रहा है, वो हमने बी की वैल्यू छः निकाल ली है, ठीक है। ए की वैल्यू देखते हैं, ए की value one by three of tetrahedral voids, तो one by three of twelve four, बोलो फोर ही तो आ रहा है, फोर ही तो आ रहा है हमारे पास, ठीक है। तो ये हमारे पास किसकी वैल्यू आ गई? फोर वैल्यू आ गई, और ये फोर वैल्यू हमारे पास करेक्ट है, ठीक है। फोर वैल्यू आ गई, ए की वैल्यू फोर, तो हमारे पास ये वाला ऑप्शन मैच कर जाएगा। अगर सर हम बी को एस सी पी लैटिस मान के नहीं करते, ए को मान के करते, तो आप ए में भी इसी तरीके से अप्रोच लगाते, बाकी के ऑप्शन चेक कर लेते, बी के लिए मैच कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं, ठीक है। तो अगर बी के लिए ये वाले बी को मैंने लैटिस बनाया और ए को मैंने वॉइड पे रखा, तो उससे ऑप्शन मैच नहीं कर रहे थे, तो मैं ए को लैटिस बनाता और बी को वॉइड पे रखता, लेकिन ये तो यहीं पे मैच कर गया, तो हमारे लिए यही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्या हो रहा है कि ये हमारे पास 2019 का ही क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन में क्या कह रहा है हमें कि element B F C C lattice बना रहा है, तो बी कितने हो गए हमारे पास? चार हो गए। ए कहाँ जा रहा है? हाफ ऑफ ऑक्टाहेड्रल वॉइड पे, तो one by two into four, भाई टेट्रा ऑक्टाहेड्रल वॉइड भी तो चार ही हो गए, तो ए हो गया दो। ऑक्सीजन एटम्स कहाँ जा रहे हैं? सारे टेट्राहेड्रल वॉइड पे, तो इसमें कितने हो गए ऑक्सीजन? टेट्राहेड्रल वॉइड आठ हो गए, तो आ जाएगा A two B four O eight, मतलब आ जाएगा simplest A B two O four. तो आंसर आप देख लेना। नेक्स्ट क्वेश्चन में हमें क्या कह रहा है कि एक एलिमेंट है जो फेस सेंटर्ड क्यूबिक स्ट्रक्चर बना रहा है, जिसकी सेल एज कितनी दे रखी है? ए, और दो नियरेस्ट टेट्राहेड्रल वॉइड, अभी बताया था दो नियरेस्ट टेट्राहेड्रल वॉइड के बीच की डिस्टेंस अभी आपको बताई थी कि अगर आप कोई भी कोई भी आप अगर ये एक आपने बनाया, देखिए ये आपने एक बनाया एक डायगोनल और एक बॉडी डायगोनल आपने ये बनाया, तो ये जो दो होंगे ना इनके बीच में मिनिमम डिस्टेंस आएगी जो कि कितने निकल के आती है? ए बाई टू। तो ये क्वेश्चन 2019 में पूछ भी लिया, मैं आपको बता भी रहा था ना कि टेट्राहेड्रल वॉइड्स के बीच में मिनिमम डिस्टेंस का क्वेश्चन एग्जाम में पूछा हुआ है। नेक्स्ट आते हैं कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ आयनिक solids. अब आयनिक सॉलिड के बारे में बता देता हूँ कि कौन लैटिस बनाएगा, कौन वॉइड पे जाएगा, तो वो उस पर डिसाइड करता है R plus upon R minus पे। जनरली बड़े साइज का आयन जो होता है वो लैटिस बनाता है और छोटे साइज का आयन जो होता है वो वॉइड पे जाता है। तो जनरली कैटायंस का साइज क्या होता है? छोटा होता है, तो वो कहाँ जाते हैं? वॉइड पे। अब सबसे पहले बात कर लेते हैं, सबसे पहले हम बात कर लेते हैं NaCl के स्ट्रक्चर की। NaCl के स्ट्रक्चर की तो NaCl के अंदर क्या होता है? Cl माइनस लैटिस बनाता है, तो Cl माइनस सारे कोने पे जाएगा, तो देखो यहाँ पे भी Cl माइनस है, यहाँ पे भी Cl माइनस है, ठीक है। FCC के जो भी, मैंने पूरा FCC नहीं बनाया, मैंने एक फेस बनाया है, तो सारे कोने पे तो Cl माइनस जाएगा, ठीक है। और आपके पास Na प्लस कहाँ जाएंगे? सारे के सारे ऑक्टाहेड्रल वॉइड पे। देखो बॉडी सेंटर पे ऑक्टाहेड्रल वॉइड होता था और एज सेंटर पे भी। सर ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि इसके केस में अगर आप R plus upon R minus निकालोगे तो वो किस रेंज में लाई करेगा? Zero point seven three two, zero point four one four से zero point seven three two. अगर इस रेंज में लाई कर रहा है तो कौन से वॉइड में जाएगा?
ऑक्टाहेड्रल वॉइड में। तो यहाँ पे आपके पास बीच में क्या हो गया, बीच में आ गया आपके पास एन ए प्लस। तो यहीं से आपको समझ में आ जाना चाहिए कि ये मैंने आपको ऑलरेडी भी कराया था कि यहाँ पे आ जाएगा twice of R plus plus twice of R minus is equal to A. A और आर में रिलेशन यहाँ से आ गया। एन ए प्लस कैसे वॉइड में जा रहा है, एन ए प्लस कैसे वॉइड में जा रहा है, ऑक्टाहेड्रल वॉइड में। अगर कोई ऑक्टाहेड्रल वॉइड में जाता है तो उसका कोऑर्डिनेशन नंबर छः, ठीक है, तो एन ए का कोऑर्डिनेशन नंबर कितना आ गया, छः। अब देखो एन ए और C L one ratio one में ही है, तो सी एल का भी कोऑर्डिनेशन नंबर कितना आ जाएगा, छः। तो यहाँ से याद रखते हैं। तो पहली बात तो ये रिलेशन याद रखना चाहिए आपको। ये रिलेशन आपको तभी पता चलेगा जब आपको ऑक्टाहेड्रल वॉइड की पोजीशन पता चलेगी जो पहले पढ़ा दी है, ठीक है। नेक्स्ट हमारे पास आ रहा है सी एस सी एल। तो ये मैंने बताया कि अगर आप, अगर आप बात करते हो रेडियस ऑफ, अगर आप बात करते हो radius of, radius of N A plus upon radius of C L minus की, और अगर अब आप बात करते हो radius of C S plus upon radius of C L minus की, तो आपको एक बात का ध्यान रखना है कि सी एल तो दोनों में सेम है, एन ए से और सी एस में कंपैरिजन करेंगे, सोडियम और सीजियम में कंपैरिजन करेंगे तो सीजियम का साइज बड़ा होगा, तो ध्यान रखना है कि इसकी रेडियस रेशियो की वैल्यू एन ए और सी एल के कंपैरिजन में ज़्यादा आएगी, ठीक है, तो वो ज़्यादा आती है, इसीलिए इसके केस में हमारे पास जैसे एन ए सी एल के केस में कोऑर्डिनेशन नंबर हमारे पास छः आता था, इसमें कोऑर्डिनेशन नंबर आठ आएगा। कैसे आएगा, तो हमारे पास सिंपल क्यूबिक अरेंजमेंट होगी, सीजियम आयंस होंगे वो तो वॉइड पे चले जाएंगे, जो सी एल माइनस आयन होंगे ना वो हमारे पास क्या बनाएंगे, लेटिस। तो सारे के सारे कोने पे कौन चला जाएगा, सारे कॉर्नर्स पे, सारे कॉर्नर पे चले जाएंगे सी एल माइनस, और सारे कॉर्नर के बीच, अब देखो सारे कॉर्नर्स पे एटम है, सिंपल क्यूब है, सारे कॉर्नर पे एटम है, तो सारे कोने मतलब आठ के आठ कोने के बीच में जो जगह होगी वो बॉडी सेंटर पे होगी, आठ के आठ कोने के बीच में जो जगह होगी वो बॉडी सेंटर पे होगी, तो बॉडी सेंटर पे क्यूबिक वॉइड बनेगा। कैसा वॉइड बनेगा, क्यूबिक वॉइड, और उस वॉइड में कौन चला जाएगा, उस वॉइड पे चला जाएगा सी एस प्लस। तो ये हो गया सी एल माइनस, ये हो गया सी एस प्लस। तो इस केस में आप क्या निकालेंगे भाई, इस केस में आप निकाल लेंगे कि R plus plus R minus is equal to root three A by two, क्योंकि आधी डिस्टेंस हो गई ना बॉडी सेंटर पे। भाई ये पूरा का पूरा अगर बॉडी डायगोनल होता तो रूट थ्री ए होता, उसकी आधी डिस्टेंस क्या होगी, root three A by two, ठीक है। कोऑर्डिनेशन नंबर कैसे, तो आपको बताया मैंने कि अगर जिनका R plus upon R minus इस रेंज में लाई करेगा इससे आगे वाले में, तो वो आपने ऊपर टेबल बनाई थी रेडियस रेशियो वाली, उससे समझ लेंगे। तो हमारे पास आएगा कोऑर्डिनेशन नंबर आठ। अब सी एस का कोऑर्डिनेशन नंबर आठ आया तो सी एस और C L one ratio one में है तो कोऑर्डिनेशन नंबर उसका भी आठ ही हो जाएगा। आगे वाले जो हमारे पास तीनों स्ट्रक्चर हैं, आगे वाले जो हमारे पास तीनों स्ट्रक्चर हैं उसके अंदर टेट्राहेड्रल वॉइड के बारे में बात है, क्योंकि उनका radius plus upon radius minus, ठीक है, R plus upon R minus किस रेंज में लाई करता है, जीरो पॉइंट टू टू फाइव से जीरो पॉइंट फोर वन फोर में, ठीक है। तो वहाँ से हमारे पास आ गया टेट्राहेड्रल वॉइड। टेट्राहेड्रल वॉइड के लिए मैंने बता रखा है कि यहाँ पे आपके पास आ जाएगा आर, यहाँ पे आ जाएगा आपके पास क्या आर माइनस, ये आ जाएगा आर प्लस। तो यहाँ पे हमारे पास हमेशा क्या ध्यान रखना है कि टेट्राहेड्रल वॉइड है तो R plus plus R minus की वैल्यू कितनी आ जाएगी, root three A by four, ठीक है। इसकी थोड़ी स्टडी कर लेंगे आप। अब देखिए अगर मैं कैल्शियम फ्लोराइड की बात करता हूँ, कैल्शियम फ्लोराइड की बात करता हूँ तो यहाँ पे क्या होता है, calcium two plus ion lattice बनाता है, calcium two plus ion F C C lattice बनाता है, calcium two plus ion F C C lattice बनाता है।
ये एफ सी सी लेटिस बना रहा है, एफ सी सी लेटिस बना रहा है। एफ माइनस कहाँ पे जाते हैं, एफ माइनस टेट्राहेड्रल वॉइड पे जाते हैं, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे क्या है कि कैटायन और एनायन का अगर आप देखेंगे तो कैल्शियम प्लस टू का साइज बड़ा होगा तो वो लेटिस बनाएगा, ठीक है। तो इस केस में आप radius minus upon radius plus निकालेंगे, R minus upon R plus. तो एफ माइनस कहाँ जाएगा, टेट्राहेड्रल वॉइड में। एफ माइनस किस में जा रहा है, देखो टेट्राहेड्रल वॉइड में जा रहा है, तो उसका कोऑर्डिनेशन नंबर कितना आ गया, चार आ गया। उसका कोऑर्डिनेशन नंबर कितना आ गया, चार आ गया, ठीक है। तो इस केस में आपको ध्यान रखना है कि एफ माइनस का कोऑर्डिनेशन नंबर कितना आ गया, चार। अब देखिए सी ए एफ टू में, सी ए एफ टू में ये वन रेशो वन में नहीं है, तो इसको ऐसे याद रखना है कि ये किसमें है, वन रेशो टू में, तो इसका कोऑर्डिनेशन नंबर इस तरीके से आएगा टू रेशो वन में। तो फ्लोरीन का अगर फ्लोराइड का कोऑर्डिनेशन नंबर चार आया, क्योंकि वो कैसे वॉइड में जा रहा है, टेट्राहेड्रल वॉइड में जा रहा है, तो कैल्शियम का जो आएगा वो हमारे पास कितना आएगा, आठ आएगा, ठीक है, उल्टा हो जाता है, वन रेशियो वन में थे ये, वन रेशियो टू में थे, तो इनका जो कोऑर्डिनेशन नंबर आएगा वो टू रेशियो वन में आएगा। ये आपको ध्यान रखना है। आगे वाले भी सिमिलर इन्हीं की तरह के हैं, आगे के सब ध्यान रखना है। एक स्ट्रक्चर और होता है डायमंड का, जो कि नॉन आयनिक सॉलिड है, तो उसका स्ट्रक्चर सिमिलर होता है जेड एन एस के, जेड एन एस के। तो उसमें क्या होता है हमारे पास जो कार्बन होते हैं, कार्बन होते हैं वो all F C C lattice point पे तो होते ही हैं, all F C C lattice point पे तो होते ही हैं, all F C C lattice points पे तो होते ही हैं। उसके अलावा हमारे पास कार्बन कहाँ होते हैं, ऑल्टरनेट टेट्राहेड्रल वॉइड्स पे भी, ऑल्टरनेट टेट्राहेड्रल वॉइड्स पे भी। तो चार तो यहाँ से आ गए, आठ टेट्राहेड्रल वॉइड होते हैं, ऑल्टरनेट का मतलब हो गया आधे, मतलब कितने, आठ, ठीक है। डायमंड का जो पैकिंग फ्रैक्शन आता है वो कितना आता है, थर्टी फोर, पैकिंग एफिशिएंसी आती है थर्टी फोर परसेंट, कैलकुलेट कर सकते हैं, ठीक है। और अब देखो ये भी टेट्राहेड्रल वॉइड में जा रहा है, अगर कोई भी चीज़ टेट्राहेड्रल वॉइड में जाती है तो उसका कोऑर्डिनेशन नंबर कितना हो जाता है भाई, कोऑर्डिनेशन नंबर हो जाता है चार। अगर ऑक्टाहेड्रल वॉइड में जाती है तो छः, टेट्राहेड्रल में जाती है तो उसका चार। अब इसके केस में जो क्वेश्चंस पूछे गए हैं प्रीवियस ईयर्स में वो देख लीजिए कि हमें क्या कह रहा है, सी एस बी आर का बी सी सी स्ट्रक्चर है, बी सी सी स्ट्रक्चर है और उसके केस में एज लेंथ कितनी है, फोर पॉइंट थ्री पिकोमीटर। तो अभी मैंने C S B R, C S C L का स्ट्रक्चर बताया था, तो उसके केस में क्या आया था, R plus R plus plus R minus is equal to root three A by two. तो R plus upon R minus root three A by two था। यहाँ से आपको क्या दे रखा है, एज लेंथ ए की वैल्यू दे रखी है, सी एस प्लस और बी आर माइनस के बीच में डिस्टेंस पूछा है, यहाँ से कैलकुलेट हो जाएगा इस फॉर्मूले का यूज करके। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कह रहा है कि अगर एक सॉलिड है ए बी टाइप सॉलिड, एक ए बी सॉलिड है जिसका एन ए सी एल स्ट्रक्चर है, ए कहाँ पे है, ए सारे कॉर्नर्स पे है, ए कॉर्नर पे है, तो इसका मतलब है ए ही फेस सेंटर पे भी रहा होगा, क्योंकि कॉर्नर वाला एटम ही तो फेस सेंटर पे जाता है, ठीक है। तो ए किसकी तरह बिहेव कर रहा है, सी एल माइनस की तरह, ठीक है, क्योंकि C L minus F C C lattice बनाता था, सारे कोने पे होता था और फेस सेंटर पे होता था, ठीक है। बी, बी मतलब एन ए पॉजिटिव, बी मतलब एन ए पॉजिटिव कहाँ होगा, ऑक्टाहेड्रल वॉइड कहाँ होते हैं, edge centre plus body centre, edge centre plus body centre. तो आपको ध्यान रखना है एन ए सी एल वाला ही ऑक्टाहेड्रल होता है। देखो याद रखने की तरीका क्या है कि एन ए सी एल में ऑक्टाहेड्रल वॉइड का रोल आता है, सी एस सी एल में क्यूबिक वॉइड का रोल आता है, ठीक है। बाकी सब जितने भी है ना उनमें टेट्राहेड्रल वॉइड का ही रोल आता है, बाकी सब जितने भी उनमें टेट्राहेड्रल वॉइड का है, तो इनको दोनों को याद रखो, बाकी सबका तो डायरेक्टली टेट्राहेड्रल वाला अप्लाई कर दिया करो, ठीक है। तो ये corner face centre, edge centre plus body centre. अब हमें क्या कह रहा है, तो देखो ए बी हमारे पास कितने होते थे, चार, बी भी हमारे पास चार होते थे, क्योंकि कॉर्नर वाले eight into one by eight, face centre six into one by two. अब क्या कह रहा है कि if all the face centre atoms are removed along one of the axis, तो देखिए आपके पास फेसेस कितने होते हैं, छः, छः फेसेस होते हैं, तो दो एक्स एक्सिस के अलोंग, दो वाई एक्सिस के अलोंग, दो जेड एक्सिस के अलोंग। तो क्या कह रहा है, एक फेस एक एक्सिस के अलोंग फेस सेंटर एटम खत्म कर दो। तो सपोज जेड के आपको आप खत्म कर दो जेड वाले, तो आपके पास फेस सेंटर के एटम्स कितने बचे, फेस सेंटर पे कितने एटम्स बचे, चार, उनका कॉन्ट्रीब्यूशन वन बाई टू कितने हो गए, दो। तो अब हमारे पास ए कितना आ गया, कॉर्नर वाले का कॉन्ट्रीब्यूशन तो वन ही रहा, और ये कितने हो गए टू, फेस सेंटर वाले तो कितने हो गए थ्री, बी कितना हो गया फोर, बी तो फोर ही है, बी को तो हटाया नहीं। कौन से एटम्स को हटाया था, जो एटम्स कहाँ लाई कर रहे हैं, फेस सेंटर एटम पे along one of the axis. तो हमारे पास क्या फॉर्मूला आ जाएगा, हमारे पास फॉर्मूला आ जाएगा ए थ्री बी फोर, ठीक है। नेक्स्ट में हमसे क्या कह रहा है, नेक्स्ट में हमसे कह रहा है कि how many unit cells are present in cube shaped ideal crystal of N A C L जिसका मास वन ग्राम है। कितनी यूनिट सेल्स प्रेजेंट होगी एन ए सी एल के क्रिस्टल में जिसका मास वन ग्राम है। तो देखो अब एक, एक वन ग्राम एन ए सी एल है तो आप उसके अंदर मोल्स निकाल लो, मोल्स निकाल लो, मोल्स कितने आ गए, one divided by fifty eight point five, ठीक है। उसके अंदर आप एन ए सी एल के मॉलिक्यूल्स निकाल लो, कैसे निकालते हैं, उसको मल्टीप्लाई कर दो एवोगैड्रो नंबर से, एन ए से मल्टीप्लाई कर दिया, ठीक है। अब क्या कह रहा है कि कितनी यूनिट सेल्स प्रेजेंट होंगी, तो अगर मैं एक N A C L structure की बात करूं, एक N A C L unit cell की बात करूं, तो उसके अंदर सी एल माइनस भी चार आते हैं, क्यों, कहाँ पे होते हैं, सारे के सारे F C C lattice point पे, और एन ए प्लस सारे के सारे टेट्राहेड्रल वॉइड पे। तो एक यूनिट सेल का मतलब चार मॉलिक्यूल्स है, तो देखो चार मॉलिक्यूल्स का मतलब एक यूनिट सेल, एक मॉलिक्यूल का मतलब एक बटा चार यूनिट सेल, और गिवन मॉलिक्यूल्स का इससे मल्टीप्लाई करके यूनिटरी मेथड से निकाल लेंगे, ठीक है। तो हमारे केस में, इस केस में आंसर क्या आ जाता है, ए वाला ऑप्शन, ठीक है। बिल्कुल सिंपल सिंपल बातें हैं सारी। नेक्स्ट में क्या कह रहा है, the edge length of a face centred cubic cell of an ionic compound is 508। ए की वैल्यू कितनी दे रखी है, ए की वैल्यू दे रखी है 508। अब हमें कह रहा है रेडियस ऑफ कैटायन इज 110। रेडियस ऑफ कैटायन कितना दे रखा है, 110 पिकोमीटर दे रखा है, आर प्लस की वैल्यू दे रखी है 110।
रेडियस ऑफ माइनस की वैल्यू पूछ रहा है। अब आप बताइए कि इसके केस में दो तरीके की पॉसिबिलिटी है, एक तो ऑक्टाहेड्रल वॉइड और एक कैसी वॉइड, टेट्राहेड्रल वॉइड। भाई दो ही तो पॉसिबिलिटी बन रही थी मेनली, एक टेट्राहेड्रल वॉइड एक ऑक्टाहेड्रल वॉइड वाली, मेनली यही पॉसिबिलिटी बनती है। तो आप क्या करिए, यहाँ पे R plus plus R minus is equal to A by two, R plus plus R minus is equal to A by two. एक बार यहाँ से क्या निकाल लीजिए, आर माइनस कैलकुलेट कर लीजिए, आर माइनस कैलकुलेट कर लीजिए यहाँ से वैल्यू, और एक बार आप निकाल लीजिए R plus plus R minus is equal to root three A by four, ठीक है। एक बार आप यहाँ से आर माइनस निकाल लीजिए, तो ये वाला आपके पास आर माइनस मैच कर जाएगा, ये वाला ऑप्शन में मैच नहीं करेगा, ठीक है। समझ में आ गया या नहीं आ गया? ये कौन सा था, एफ सी सी था। तो एफ सी सी के अंदर तो दो ही पॉसिबिलिटी थी ना, एक तो हमारे पास कौन सी थी, ऑक्टाहेड्रल वॉइड वाली, एक थी टेट्राहेड्रल वॉइड वाली। ऑक्टाहेड्रल वॉइड में मैंने ये रिलेशन बताया आपको और टेट्राहेड्रल में ये रिलेशन बताया। तो ये रिलेशन अप्लाई करेंगे तो आप आर प्लस आपके पास 110 गिवन है और ए की वैल्यू कितनी गिवन है आपके पास 508 गिवन है, तो आप आर माइनस की वैल्यू कैलकुलेट कर लेंगे, डी ऑप्शन इसमें मैच कर जाएगा। इस तरफ में कोई ऑप्शन मैच नहीं कर रहा होगा, ठीक है। स्पेसिफाई थोड़ी कर रखा है कि ऑक्टाहेड्रल है टेट्राहेड्रल, लेकिन हम दोनों को कंसिडर कर लिया, जिसका ऑप्शन मैच कर गया वही हमारे पास आंसर हो गया। नेक्स्ट आता है हमारे पास लास्ट पार्ट है point defects in solid. Solids के अंदर डिफेक्ट्स, ठीक है, डिफेक्ट्स के बारे में बात करते हैं। तो डिफेक्ट्स में मेनली हमारे पास जो बेसिक बेसिक बातें वो ये हैं कि कुछ डिफेक्ट स्टोइशियोमेट्रिक, कुछ नॉन स्टोइशियोमेट्रिक और कुछ इम्प्योरिटी। स्टोइशियोमेट्रिक जिनमें डिफेक्ट आने के बाद फॉर्मूले में बदलाव नहीं आए, नॉन स्टोइशियोमेट्रिक जिनमें फॉर्मूले में बदलाव आ जाए, इम्प्योरिटी में इसमें कुछ एक्स्ट्रा मतलब NaCl के क्रिस्टल में कुछ और ऐड कर दो आप, स्ट्रोंशियम ऐड कर दो, कैल्शियम ऐड कर लो, तो वो इम्प्योरिटी डिफेक्ट हो गया, ठीक है। स्टोइशियोमेट्रिक का मतलब हो गया कि जिनके अंदर हमारे पास फॉर्मूले में कोई बदलाव ना आए, ठीक है। तो स्टोइशियोमेट्रिक डिफेक्ट में सबसे पहले शॉटकी डिफेक्ट के बारे में बात करते हैं। तो देखिए यहाँ पे ये प्लस था, ये माइनस था, तो यहाँ पे क्या हुआ देखिए, यहाँ से जो प्लस चार्ज है वो गायब है, यहाँ पे जो प्लस चार्ज है वो गायब है, और यहाँ से माइनस चार्ज गायब है। तो क्या हो गया, equal number of positive ions और equal number of negative charge अगर आपके पास गायब हो गया तो उसके केस में फॉर्मूले पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। जैसे मान लीजिए पहले एन ए पाँच थे और सी एल भी पाँच थे, अब एक एन ए सी एल चला गया तो एन ए भी चार बचे और सी एल भी चार बचे। तो एन ए जब पाँच थे, एन ए फाइव और सी एल फाइव था, तो भी फॉर्मूला एन ए सी एल ही बन रहा था, तो भी फॉर्मूला एन ए सी एल ही बन रहा था। और अगर अब एन ए चार और सी एल चार हो गए तो भी फॉर्मूला क्या ही बन रहा है, एन ए सी एल ही बन रहा है। तो इसका मतलब हो गया कि इस केस में हमारे पास फॉर्मूले में कोई फर्क नहीं पड़ेगा, ठीक है। तो देखिए अब इसी से कुछ कुछ इंपॉर्टेंट बातें हैं वो यहीं पे समझ में आनी चाहिए, कुछ कुछ इंपॉर्टेंट बातें हैं वो यहीं पे समझ में आनी चाहिए। अगर मान लीजिए आपके पास कैटायन और एनायन दोनों भाग गए हैं, ठीक है, कैटायन प्लस चार्ज और एनायन नेगेटिव चार्ज दोनों भाग गए हैं, इसका मतलब है कि पहली बात उनके बीच में आयनिक इंटरेक्शन ज़्यादा रहा होगा, पॉजिटिव नेगेटिव अट्रैक्ट करने की टेंडेंसी ज़्यादा होगी, तभी तो दोनों निकल के भाग लिए, ठीक है। तो इसलिए ध्यान रखना है कि ये किन के अंदर पाया जाता है, जिनके अंदर आयनिक करेक्टर ज़्यादा होता है। नेक्स्ट बात समझिए, नेक्स्ट बात समझिए।
कि कैटायन और एनायन दोनों निकल लिए, इसका मतलब ये है कि उनके बीच में साइज डिफरेंस कुछ ज़्यादा नहीं रहा होगा, क्योंकि दोनों सेम तरीके का बिहेवियर दिखा रहे हैं। कैटायन भाग गया तो एनायन भी साथ साथ चला गया, तो दोनों सेम तरीके का बिहेवियर दिखा रहे हैं, मतलब उनके बीच में साइज डिफरेंस ज़्यादा नहीं होना चाहिए, मतलब उनका साइज सिमिलर होना चाहिए। तो देखिए R plus upon R minus है, अगर मैं रेडियस रेशियो की बात करूं तो देखो एनायन तो बड़े साइज का होता ही है, एनायन कंपेरेटिवली बड़े साइज का होता ही है, और अगर कैटायन और एनायन में ज़्यादा साइज डिफरेंस नहीं है क्योंकि दोनों सिमिलर तरीके का बिहेवियर दिखा रहे हैं, कैटायन भागा तो एनायन भी निकल लिया उसके साथ, तो इसका मतलब अगर ये भी लार्ज साइज का हो गया तो दोनों अगर लार्ज साइज के हो गए तो इसका रेडियस का जो रेशियो आएगा वो कंपेरेटिवली ज़्यादा आएगा, ठीक है। वैसे तो कैटायन छोटा साइज का होता तो अगर आर प्लस की वैल्यू कम होती तो आपके पास क्या होता, अगर आर प्लस की वैल्यू कम होती तो R plus upon R minus की वैल्यू या रेडियस रेशियो की वैल्यू कम आती, लेकिन इस केस में आपके पास कैटायन भी ज़्यादा साइज का है तो उस केस में आपके पास R plus plus R minus की वैल्यू ज़्यादा आएगी। अगर R plus plus R minus की वैल्यू ज़्यादा आएगी तो यहाँ से समझ में आ जाना चाहिए कि यहाँ पे हाई कोऑर्डिनेशन नंबर होगा। क्या होगा? हाई कोऑर्डिनेशन नंबर। तो दोनों बातें ध्यान रखनी। तो जनरली ये जो शॉटकी डिफेक्ट है वो छः और आठ वाले कोऑर्डिनेशन नंबर शो करते हैं, चार वाले शो नहीं करते। इसलिए छः कोऑर्डिनेशन नंबर NaCl में Na का आता था, याद है आपको छः कोऑर्डिनेशन नंबर, अरे ऑक्टाहेड्रल वाले में, तो NaCl में ये डिफेक्ट पाया जाता है, CsCl में ये डिफेक्ट पाया जाता है, ठीक है, जिनमें कोऑर्डिनेशन नंबर हाई होता है। अब देखिए एक Na चला गया, एक Cl चला गया, तो आपको ध्यान क्या रखना है कि यहाँ पे तो मास कम हो गया तो डेंसिटी कम हो गई, ठीक है, लैटिस एनर्जी भी कम हो जाएगी, स्टेबिलिटी भी कम हो जाएगी, ठीक है। क्यों? क्योंकि डिफेक्ट आ गया ना यार, अब मेरे हाथ में चोट लग जाए तो मैं क्या कहूँगा कि स्टेबल हो गया, अनस्टेबल हो गया ना चीज़ें, तो हम क्या कहेंगे कि भाई लैटिस एनर्जी भी कम हो गई, स्टेबिलिटी भी कम हो गई, ठीक है। ये बात बहुत इंपॉर्टेंट है कि दोनों भाग गए, यहाँ से ऐसे रिलेट करना कि दोनों आयंस भाग गए, इसका मतलब है उनके बीच में इंटरेक्शन जबरदस्त होगा, दोनों एक साथ भाग गए ना, पॉजिटिव नेगेटिव के बीच में अट्रैक्शन ज़्यादा होगा तभी तो साथ में भाग जाते हैं, ठीक है, लोग साथ में तभी तो भाग जाते हैं, अट्रैक्शन ज़्यादा होता है, ठीक है। दूसरा क्या हो गया, R plus plus R minus की वैल्यू आपके पास इस केस में क्या है कि दोनों भाग गए तो दोनों का जो आपके पास साइज डिफरेंस होना चाहिए वो ज़्यादा नहीं होना चाहिए, सिमिलर टाइप का बिहेवियर शो कर रहे हैं, तो उस केस में आपके पास साइज डिफरेंस कम होगा और कोऑर्डिनेशन नंबर की वैल्यू ज़्यादा आएगी। फ्रैंकल में क्या होता है कि जनरली जो छोटा आयन होता है, जैसे यहाँ पे पॉजिटिव होना चाहिए था, यहाँ पे पॉजिटिव था, वो अपनी जगह को छोड़कर लैटिस साइड पे चला गया, अपनी जगह को छोड़कर लैटिस साइड पे चला गया, ठीक है, लेकिन है क्रिस्टल के अंदर ही, अपनी साइड अपनी जगह को छोड़कर लैटिस साइड पे चला गया, तो इसका मतलब है यहाँ पे कैटायन ही इधर उधर मूव कर रहा है, ठीक है, तो इसका मतलब है कैटायन और एनायन में साइज डिफरेंस ज़्यादा होगा, क्योंकि कैटायन ही जा रहा है वॉइड में, एनायन तो कहीं गया नहीं, ठीक है, तो इस केस में साइज डिफरेंस ज़्यादा होगा। तो यहाँ पे क्या होना चाहिए, R plus upon R minus, अगर साइज डिफरेंस ज़्यादा है तो रेडियस की वैल्यू आर प्लस की वैल्यू स्मॉल है, तो उस केस में कोऑर्डिनेशन नंबर कम आएगा, कोऑर्डिनेशन नंबर कम आएगा, ठीक है। इसके केस में डेंसिटी सेम रहेगी क्योंकि कोई गायब तो हुआ नहीं है, लेकिन ध्यान रखना लैटिस एनर्जी और स्टेबिलिटी तो अभी भी कम हो जाएगी, डिफेक्ट आने से कोई फायदा थोड़ी होता है, नुकसान ही होते हैं।
एक सबसे इंपॉर्टेंट बात है, इसका क्वेश्चन भी पूछ लिया iit ने, ठीक है, कि ए जी बी आर है वो दोनों इफेक्ट शो करता है, ए जी बी आर दोनों डिफेक्ट शो करता है, ठीक है। तो ये आपको लर्न करके रखना है कि, ठीक है। और दूसरी बात, ये जो है इनका कोऑर्डिनेशन नंबर कम आएगा तो ये जनरली चार कोऑर्डिनेशन वाले कंपाउंड होते हैं, तो छः और आठ वाले कौन सा डिफेक्ट शो कर रहे थे जनरली, शॉटकी डिफेक्ट, और फ्रेंकल वाले चार कोऑर्डिनेशन नंबर, उनका कोऑर्डिनेशन नंबर कंपेरेटिवली कम आता है। वैकेंसी इंटरस्टिशियल, इसमें कुछ नहीं है, ये यहाँ पे वैकेंसी क्रिएट हो गई, ये यहाँ पे एक्स्ट्रा एलिमेंट आ गए, ये यहाँ पे एक्स्ट्रा एलिमेंट आ गए, ठीक है। तो इनके बारे में कोई क्वेश्चन भी नहीं पूछा जाता है। जनरली नॉन आयनिक solids के अंदर होते हैं, जनरली नॉन आयनिक solids के अंदर होते हैं। जैसे सारा आयरन आयरन एटम थे, एफ ई एफ ई के एटम थे, दो जगह पे एटम गायब हो गए, ठीक है, तो उसको कैसा बोलेंगे, वैकेंसी डिफेक्ट। यहाँ पे भी एफ ई एफ ई का क्रिस्टल था, उसमें दो इंटरस्टिशियल वॉइड में और एफ ई एफ ई आ गए, तो वो कैसा हो गया, इंटरस्टिशियल डिफेक्ट हो गया। इनफैक्ट क्या है कि अगर आप फ्रेंकल को देखोगे तो इन दोनों का कॉम्बिनेशन है। फ्रेंकल में क्या है, अपनी जगह पे तो वैकेंसी क्रिएट हो जाती है और दूसरी जगह पे पाया जाता है, तो इन दोनों का कॉम्बिनेशन फ्रेंकल है, लेकिन फ्रेंकल आयनिक क्रिस्टल में। नॉन स्टोइशियोमेट्रिक में इसका मतलब अब की बार फॉर्मूला सेम नहीं रहेगा, मतलब ठीक है, पहले मान लीजिए एन ए पाँच थे, सी एल पाँच थे, तो एक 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 एन ए सी एल चला गया, तो फॉर्मूला क्या रहा, एन ए चार सी एल चार एन ए सी एल ही रहा। लेकिन अब की बार क्या होगा कि नॉन स्टोइशियोमेट्रिक का फॉर्मूला बदल जाएगा, फॉर्मूला बदल जाएगा, या तो मेटल ज़्यादा हो जाए या फिर नॉन मेटल ज़्यादा हो जाए, ठीक है। तो अगर मेटल ज़्यादा करने हैं तो मेटल को ज़्यादा करने के दो तरीके होते हैं, ठीक है, या तो मेटल एक्सेस कर दो, मेटल को ज़्यादा कर दो, या फिर एनायन को या नॉन मेटल को कम कर दो, मेटल को ज़्यादा कर दो या फिर नॉन मेटल को कम कर दो, दोनों ही केसेस में मेटल ज़्यादा हो जाएंगे। तो सबसे पहले बात आती है, ये थ्योरी आप यहाँ से देख सकते हैं, सबसे पहले बात आती है कि metal excess due to anion vacancies. तो यहाँ पे क्या करते हैं इस केस में, मान लीजिए प्लस माइनस एन ए सी एल को रिप्रेजेंट कर रहा है, तो यहाँ पे क्या करते हैं हम, सोडियम की वेपर्स पास करते हैं, sodium vapours, N A gas, sodium vapour को पास करते हो तो सोडियम वेपर से हमारे पास एन ए प्लस गैस और इलेक्ट्रॉन्स बनते हैं। तो वहाँ पे क्या होता है, इसके इन्फ्लुएंस में आके इस एन ए प्लस के साथ ये जो सी एल माइनस है ये निकल लेता है, एन ए प्लस और सी एल माइनस यहाँ से निकल लेते हैं। तो ये जो यहाँ पे सी एल माइनस गया उसकी जगह कौन आ जाता है, ये जो इलेक्ट्रॉन था, ये जो इलेक्ट्रॉन था वो आ जाता है, ठीक है। इसका मतलब है कि इस केस में सी एल माइनस कम हो गए, एन ए प्लस पे तो कोई फर्क नहीं पड़ा, तो एनायन कम हो गए तो जनरली कैटायन ज़्यादा हो गए, तो कैसा डिफेक्ट हो गया, मेटल एक्सेस डिफेक्ट। ये इलेक्ट्रॉन आ गया तो इलेक्ट्रॉन के मूवमेंट से कंडक्शन होगी तो ये करंट भी शो करेगा, ठीक है। इस सेंटर को एफ सेंटर भी कहते हैं, ठीक है। बाकी इसके बारे में बातें आगे की बनाए। ये एन ए सी एल का क्रिस्टल था तो एन ए की वेपर्स पास करी, के सी एल का होता तो के की पास करते, ठीक है, एल आई सी एल का होता तो एल आई की पास करते। नेक्स्ट, आप दो तरीके थे, एक तो एनायन को कम कर दो, एक कैटायन को ज़्यादा कर दो। कैटायन को ज़्यादा करने के लिए क्या है, जेड एन ओ वाला एग्जांपल है कि जेड एन ओ की को हीट करेंगे तो उससे जिंक टू प्लस बनेगा, ऑक्सीजन गैस बनेगी, दो इलेक्ट्रॉन बनेंगे, ऑक्सीजन गैस तो निकल जाएगी और जो जिंक प्लस टू होंगे वो लेटिस के बीच में आ जाएंगे इंटरस्टिशियल solids पे, और उस चार्ज को बैलेंस करने के लिए कौन आ जाएगा, इलेक्ट्रॉन्स आ जाएंगे। तो ये तो बिल्कुल बेसिक है, इसमें कुछ है नहीं।
मेटल डेफिशिएंसी, मेटल डेफिशिएंसी मतलब देखो नॉन स्टोइशियोमेट्रिक फॉर्मूला अलग कैसे आ सकता है, या तो मेटल एक्सेस में हो जाए या फिर नॉन मेटल एक्सेस में हो जाए। तो अब की बार क्या है, मेटल कम हो गए मतलब नॉन मेटल ज़्यादा हो गए। तो इस केस में क्या है, जनरली ये क्या है, मान लीजिए एफ ई ओ का क्रिस्टल है, तो यहाँ पे क्या हो गया, एक आयरन प्लस टू को भगा दो आप, एक आयरन प्लस टू को भगा दिया लेटिस से, एक आयरन प्लस टू को भगा दिया, तो इसका मतलब मेटल कम हो गया ना, मेटल की डेफिशिएंसी हो गई। और उसके बदले में आप क्या करो, दो जो आयरन टू प्लस और थे उनको आयरन प्लस थ्री बना दो ताकि चार्ज तो बैलेंस हो जाए। अरे एक आयरन प्लस टू भाग गया तो इसका मतलब दो पॉजिटिव चार्ज कम हो गए, तो दो पॉजिटिव चार्ज कम हो गए तो उसके लिए आपको दो पॉजिटिव चार्ज को बढ़ाना पड़ेगा ना। तो उस केस में क्या होंगे, दो iron plus two iron plus three में कन्वर्ट हो जाते हैं, दो iron plus two iron plus three में कन्वर्ट हो जाते हैं, ठीक है। तो ये जो भी एग्जाम्पल होते हैं F E O, F E S, N I O, तो जिनके फॉर्मूले आप ऐसे नहीं देखते, F E zero point nine eight O, ठीक है, इस तरीके के जिनमें भी जो ऐसे फ्रैक्शन वाले फॉर्मूले दिखते हैं वो ऐसे ही टाइप के डिफेक्ट होते हैं, उनके अंदर मेटल डेफिशिएंसी। इसका मतलब क्या होता है, जब भी ऐसा फॉर्मूला दिखे तो उसका मतलब होता है एफ ई प्लस टू में भी है और एफ ई प्लस थ्री में भी है। कैसे आया, एक एफ ई प्लस टू का मॉलिक्यूल भाग गया होगा, उस एक F E plus two ion भाग गया होगा, तो उसके जो चार्ज को बैलेंस करने के लिए बचे हुए जितने भी एफ ई टू प्लस थे उनमें से दो एफ ई टू प्लस किस में कन्वर्ट हो गए, एफ ई थ्री प्लस में कन्वर्ट हो गए। नेक्स्ट आता है इंप्योरिटी डिफेक्ट। इंप्योरिटी मतलब आपने दूसरे एलिमेंट को ऐड कर दिया। जैसे मान लीजिए आपके पास एन ए सी एल का क्रिस्टल था, तो एन ए सी एल का क्रिस्टल था तो दो एन ए प्लस आपने भगा दिए, दो एन ए प्लस आपने भगा दिए, आउट कर दिए, मतलब चले गए क्रिस्टल छोड़ के, और उसकी जगह एक एस आर टू प्लस आ गया, एक एस आर प्लस टू आ गया, एक एस आर टू प्लस आ गया। तो देखिए दो एन ए प्लस पे दो पॉजिटिव चार्ज था, एक एस आर प्लस टू पे भी दो पॉजिटिव चार्ज है, तो दो एन ए की जगह खाली हुई, लेकिन एक एस आर प्लस टू आया, मतलब एक वैकेंसी भी क्रिएट हो गई, एक वैकेंसी भी क्रिएट हो गई। क्या क्रिएट हो गई, एक वैकेंसी भी क्रिएट हो गई, ठीक है। तो इस केस में क्या आ गया, इंप्योरिटी आ गई। एन ए सी एल के क्रिस्टल में एस आर टू प्लस आ गया। तो देखिए अगर दो एन ए सी एल गए तो एक एस आर टू प्लस आया, तो वो दोनों एन ए में से एक की जगह पे तो वो खुद जाके बैठ गया, लेकिन एक जगह क्या हो गई, वैकेंसी क्रिएट हो गई। तो जितने एस आर टू प्लस आते जाएंगे उतनी ही वैकेंसी क्रिएट होती चली जाएगी। इस पे बेस्ड हमारे पास जो क्वेश्चन है वो क्या है, इस पे बेस्ड जो हमारे पास एग्जाम में क्वेश्चन है वो क्या था कि पूछा था 2004 में कि इसमें कौन सा डिफेक्ट है। तो देखिए यहाँ से कौन गायब हुआ, एन ए प्लस, तो यहाँ से प्लस चार्ज गायब हुआ, यहाँ से प्लस चार्ज गायब हुआ, यहाँ से भी प्लस चार्ज गायब हुआ, यहाँ से सी एल माइनस गायब हुआ, यहाँ से सी एल माइनस गायब हुआ। तो देखो equal number of positive and negative गायब हुए। अगर equal number of positive and negative missing है तो आपके पास कैसा डिफेक्ट हो जाता है, equal number of positive and negative missing होते हैं तो कैसा डिफेक्ट हो जाता है, शॉटकी डिफेक्ट हो गया। नेक्स्ट, कौन से टाइप के डिफेक्ट में कैटायंस इंटरस्टिशियल साइट पे चला जाता है, अभी बताइए, पढ़ा था। फ्रेंकल डिफेक्ट में क्या होता है कि जो अपनी ओरिजिनल पोजीशन छोड़ देते हैं, छोटा आयन तो जनरली कैटायन छोटा होता है, अपनी ओरिजिनल पोजीशन छोड़ के कहाँ चला जाता है, इंटरस्टिशियल साइट में, ठीक है। कैसा होता है, फ्रेंकल डिफेक्ट।
नेक्स्ट जो हमारे पास क्वेश्चन था, which of the following compound is likely to show both Frenkel and Schottky defect. तो फ्रेंकल और शॉटकी दोनों दिखाता है, तो वो मैंने बताया। इसी बार का क्वेश्चन है two thousand two two zero two zero का, ठीक है, ट्वेंटी ट्वेंटी क्वेश्चन है जनवरी वाले में। तो यही ए जी बी आर वाला एग्जाम्पल दोनों के दोनों डिफेक्ट शो करता है। तो अभी हमने जो Solid State के बारे में पढ़ा, आप, अ, ये वाले जो मैंने आपको कराया आज की क्लास में, उसको रिवाइज करके प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस बचे हुए भी करने का ट्राई करना, उसमें बिल्कुल बेसिक्स क्वेश्चन है, ठीक है। तो इस टॉपिक को हम अभी ओवर करते हैं, ठीक है। Thank you.